तो Percentil बूस्टर की क्लास को आगे बढ़ाते हुए बेटा चलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, जिसका नाम है wave optics. Wave optics में हम ओनली wave optics ही नहीं बेटा, जो पूरा इसमें पोलराइजेशन, डिफ्रैक्शन जितने भी आते हैं चैप्टर्स, इस पे जितने भी पीवाईक्यूज आए हैं वो सारे के सारे हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले जैसे कि काम काम के फॉर्मूले एक बार उनसे गो थ्रू हो जाते हैं, ठीक। जैसा कि आपको पता होगा, आप लोगों ने ये चीज पढ़ी भी होगी कि साउंड का इंटरफेरेंस और वेव और लाइट का इंटरफेरेंस दोनों के मैथमेटिकल टर्म्स जो आते हैं वो बेटा सेम आते थे। वहां पर हम लोग देखा करते थे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यहाँ पे भी सेम ऐसे ही मिलता था। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मतलब जहां पर इंटेंसिटी मैक्सिमम मिलती थी, और मैक्सिमम इंटेंसिटी का जो फॉर्मूला निकल के आया था, मैं सारे फॉर्मूले यहाँ पे लिख देता हूं, वो निकल के आया था I max was under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर। उसी प्रकार हम लोगों ने आई मिनिमम देखा था, आई मिनिमम था सेम यही था, प्लस की जगह बस माइनस था, और under root I one square plus under root I two, sorry under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। इस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, I max upon I minimum के रेशियो पे पूछे, I max upon I minimum के रेशियो पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं काफी सारे, ठीक। इसके बाद फिर अपन जो देखते थे कि सब पार्ट डिफरेंट, डेल्टा एक्स अगर हम बोलते थे यार डेल्टा एक्स अगर एन लैम्डा होता था तो हम लोग बोला करते थे यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में भी, और जो भी हम लोगों ने साउंड का इंटरफेरेंस कराया था वहां पर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। अगर ये odd multiple of lambda by two होता था तो हम बोला करते थे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, ठीक। इसके बाद ठीक है सर, जब हम लोगों ने वाईडीएससी पढ़ा, वाईडीएससी में काफी सारी चीजें हमको देखने के लिए मिली थी। वाईडीएससी में जब पार्ट डिफरेंस निकाला था डेल्टा एक्स, तो वो भैया निकल कर आया था डी साइन थीटा के बराबर, ठीक। ज्योमेट्री आप लोगों ने देखी होगी, डी साइन थीटा के बराबर आया था, जिसको अप्रोक्सीमेटली अगर मैं बोलूं if theta is very small, ठीक है, यहां पे थोड़ा सा गच्चा है, गलती हो जाती है सवालों में, कि अगर theta is very very small तो डी साइन थीटा की जगह हम लोगों ने पुट किया था डी टेन थीटा, और that is equal to tan theta बराबर हम लोगों ने लिखा था Y by D. Make sure ये फॉर्मूला हम तभी लगा सकते हैं जब थीटा बहुत छोटा था। अब यहां से अगर मैं वाई के बारे में पूछूं या डेल्टा एक्स के बारे में पूछूं तो डेल्टा एक्स बराबर निकल के आया था D into Y by capital D, और वाई बराबर निकल के आया था delta X into capital D by small D. यहां पर डेल्टा एक्स की वैल्यूज आप एन लैम्डा पुट करते चले जाओगे तो location of location of maxima आपको मिलता चला जाएगा। अगर आप odd multiple of lambda by two put करते चले जाओगे तो यहां पर आपको मिनिमा की लोकेशन मिलती चली जाएगी, ठीक। अच्छा, फिर हम लोगों ने यहां पर एक टर्म पढ़ा था फ्रिंज बिट। फ्रिंज बिट मतलब दो कंसेक्यूटिव राइट के बीच का जो गैप था, मतलब एक्स की वैल्यू अगर मैं यहां पर ये डेल्टा एक्स की वैल्यू अगर मैं लैम्डा पुट करूंगा तो वाई वन आपको क्या मिलेगा, lambda D by D. Two lambda put करूंगा तो टू लैम्डा डी बाई डी। तो हम लोगों ने वहां पे देखा था कि एक तो होता था सेंट्रल मैक्सिमा स्क्रीन पर बिल्कुल मिड में, सेंट्रल मैक्सिमा मतलब जहां पे डेल्टा एक्स जीरो था, डेल्टा एक्स जीरो याद रखना सेंट्रल मैक्सिमा का मतलब होता है जहां पे पाथ डिफरेंस क्या हो, जीरो। jee main ने तो नहीं पूछा है ज्यादा इस पर सवाल, लेकिन जेईई एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेंट्रल मैक्सिमा वो जगह है जहां पर पाथ डिफरेंस क्या है भाई साहब, जीरो है। तो जैसे ही डेल्टा एक्स आप यहां पर जीरो पुट करोगे तो वाई की वैल्यू जीरो निकल के आ गई थी। तो स्क्रीन में वाई कोऑर्डिनेट जहां पे जीरो था उसको बोला था हमने सेंट्रल मैक्सिमा। सेंट्रल मैक्सिमा मैक्सिमा ही है, वहां पर इंटेंसिटी जो होगी आपकी मैक्सिमम ही होगी। और जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ चले आओगे फिर आप जो है consecutive bright dark bright dark bright dark आपको वहां पर, अ, फ्रिंजेस देखने के लिए मिली थी कि अगर सेंट्रल मैक्सिमम मैक्सिमा है तो पहले ब्राइट बीटा डिस्टेंस दूरी पर, फिर टू, टू बीटा, फिर थ्री बीटा, फिर फोर बीटा, इस टाइप से हम लोगों को यहां पर फ्रिंजेस देखने के लिए मिली थी। बीटा क्या था, फ्रिंज विड्थ बोला था हम लोगों ने, और बीटा की जो वैल्यू निकल के आई थी बेटा वो निकल के आई थी lambda into D by D. ठीक, जैसे जैसे ऊपर बनती गई थी ब्राइट फ्रिंजेस और डार्क फ्रिंजेस, वैसे वैसे बिल्कुल सिमेट्रिक, अ, बिल्कुल सिमेट्रिकली वैसे ही नीचे हमारी बनती चली गई थी। इसके बाद फिर हम लोगों ने और क्वेश्चंस देखे थे कि भैया स्लैब लगा दिया, ठीक, अ, वो एक बार अगली वाली स्लिट, अ, ऊपर वाली स्लिट के आगे स्लैब लगा दिया, कभी नीचे वाली स्लिट के आगे स्लैब लगा दिया, कभी सोर्स को इधर ले गए, ऐसे ऐसे अलग अलग पानी में डुबो दिया, ठीक है, इस टाइप के अलग अलग वेरिएशंस के बेटा क्वेश्चन हम लोगों ने देखे थे। अब जैसे जैसे क्वेश्चन यहाँ पर आए होंगे हम वो वहां पर डिस्कशन करेंगे। एक चीज और कि यहां पर under root I one plus under root I two तो एग्जैक्ट फॉर्मूला है, बिल्कुल ये तो सही है अगर आपकी इंटेंसिटी अलग अलग है तो, लेकिन वाईडीएससी में मेजोरिटी हम जो डील करते हैं वो डील करते हैं कि भाई साहब S one S two slit की जो विड्थ है वो अगर सेम है तो हम बोलेंगे कि सर वहां पर I one बराबर हो जाएगा आई टू, और I one बराबर आई टू को अगर मैं लिखता हूं, ध्यान से देखना, I one बराबर आई टू को अगर मैं आई नॉट लिखता हूं तो जो I max निकल के आती है मेरे भाई वो निकल के आ जाती है कितनी, फोर आई नॉट. ठीक, इसका मतलब मैक्सिमा पे जो इंटेंसिटी हमको दिखाई देगी या साउंड के केस में जो मैक्सिमा पे इंटेंसिटी सुनाई देगी वो फोर टाइम्स होगी अगर दोनों सोर्स आपके कैसे हैं, कोहेरेंट है और आइडेंटिकल है तो। क्लियर है? तो बेसिकली, अ, इतने कम समय में तो यार ऐसे ही रिवीजन होता है। खैर काम काम की चीजें मैंने आपको बताई दी हैं, बस फिर भी मैं, अ, एक बार सबको समराइज करके आपको बता देता हूं, एटलीस्ट इतने पॉइंट्स आप बिल्कुल क्लियर रखिएगा। सबसे पहले बीटा का फॉर्मूला, ठीक है, बीटा के फॉर्मूले के बाद स्लैब रखने वाली सारी चीजें, स्लैब रखेंगे तो सेंटर मैक्सिमम कितना शिफ्ट हो जाएगा, ठीक, कितना फ्रिंजेस शिफ्ट हो जाएगा, इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं वो बेटा एक बार जरूर देख लीजिएगा। स्लैब चाहे ऊपर रखो या नीचे रखो या दोनों जगह रखो, ठीक। उसके बाद पानी वगैरह में डुबो दिया, ये सारी चीज जेईई एडवांस के लिए इंपॉर्टेंट है, jee mains के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, jee mains यहां तक नहीं पूछेगा, इसलिए मस्त रहो, वो मत पढ़ो केवल। वहां जेईई एडवांस के लिए बेटा आप जरूर पढ़ लीजिएगा। फिर आता है डिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन में ओनली फॉर्मूले, काम काम के फॉर्मूले, width of the central maxima कितना होता है, ठीक है, आ, क्योंकि वहां पर हम लोग विड्थ अक्सर विड्थ निकालते हैं, आपने देखा होगा वहां पर। और पोलराइजेशन में, अ, जो है पोलरॉइड वाले क्वेश्चंस, ठीक, लॉ ऑफ मालस या जो है आपका ब्रूस्टर्स एंगल, कितने एंगल पे फेंक के मारे कि भाई साहब जो रिफ्लेक्टेड ray है वो आपकी, अ, अ, परफेक्टली पोलराइज लाइट बन जाती है। वो तब होता था जब इंसिडेंट ray को आपने किसी एंगल पे फेंक के मारा टेन इनवर्स म्यू, ठीक है, अगर इधर एयर है इधर म्यू है तो टेन इनवर्स म्यू एंगल पर अगर आप इंसिडेंट ray को फेंक के मारोगे तो रिफ्लेक्टेड ray और रिफ्रैक्टेड ray दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर आई थी, और दोनों परपेंडिकुलर आने के बाद हम लोगों ने देखा था रिफ्लेक्टेड ray जो थी वो क्या थी, कंप्लीटली पोलराइज लाइट थी। बस इस, इस हिसाब से आप बेसिक बेसिक चीजें फंडा रिवाइज करो, बाकी मस्त रहो। चलो क्वेश्चन शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन तुम्हारे सामने, सॉरी ये रहा। स्क्रीन को पॉज करें, ट्राई करें। एक बात मैं तुझे बता दूं बेटा, मैंने क्वेश्चन देखे बाईस तेईस एक, जो भी थे बीस इक्कीस बाईस के क्वेश्चंस में यहाँ पे लेना था मुझे, मुझे ज्यादा टफ सवाल मिले नहीं। अक्सर जितने भी मैंने यहाँ पर, अ, अ, Percentil बूस्टर क्लासेस लिए उसमें मैंने यही काम किया है कि सबसे पहले जो टफ क्वेश्चंस थे वो मैंने स्टार्टिंग में उठा लिए थे, ठीक है। तो यहाँ पर ज्यादा टफ क्वेश्चन मुझे मिले नहीं, तो आप तो ये मान के चले कि यहाँ पर ज्यादातर सवाल जो आए बेटा फॉर्मूला बेस ही आए, just put the value get the answer, ठीक। तो इसलिए मैं बोलूंगा कि आज की आपकी स्ट्रेटजी थोड़ी सी अलग होनी चाहिए, आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए सर आप तो क्वेश्चन दिखा दो, हम, अ, अ, जो है जो भी स्क्रीन है यूट्यूब पे आप जहां पे देख रहे हो सर उसको हम पॉज करेंगे और क्वेश्चन को ट्राई करेंगे, दो मिनट के अंदर क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चल जल्दी से स्क्रीन पॉज कर, फटाक से ट्राई मार, हो गया। तो भैया उसने बोला है in YDSA experiment the separation between the slit is point one five mm। इसका मतलब जो स्मॉल डी की वैल्यू है वो दे रखी है पंद्रह इंटू टेन टू की पावर माइनस फाइव, ठीक है। क्यों एम एम है टेन टू माइनस थ्री, दो, अ, जीरो मैंने यहां से सेट कर लिए हैं। उसके बाद अब उसने बोला source of light of wavelength इतना, लैम्डा दे दिया, used and the interference pattern is observe on screen cap डेढ़ मीटर अवे। इसका मतलब भैया कैपिटल डी की जो वैल्यू है वो आपसे दे दी है वन पॉइंट फाइव मीटर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, the separation between successive bright fringes, इसका मतलब आपसे सिंपल बीटा पूछ रहा है। बीटा का फॉर्मूला भैया आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, लैम्डा इंटू डी बटे छुटुआ D, just put the value get the answer. एक सवाल में कैलकुलेशन कर लेते हैं, इसके बाद की कैलकुलेशन बेटा आप खुद करोगे। Five eighty nine into ten to minus nine nanometre है, कैपिटल डी कितना है भैया वन पॉइंट फाइव बटे, और ये कितना है पंद्रह इंटू टेन टू की पावर माइनस फाइव, ठीक है। ध्यान से देख, ये जीरो नीचे जाएगा, ये माइनस दस बन जाएगा, पंद्रह पंद्रह कैंसिल आउट हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, दस में और दस माइनस पांच आ जाएगा। इसका मतलब फाइव एटी नाइन इंटू, अरे भाई साहब इसमें तो कोई सा भी आंसर मैच नहीं कर रहा है। ओके हम आगे बढ़ते हैं, अप्रोक्सीमेट आंसर लगाएंगे हम लोग यहाँ पर फाइव एटी नाइन इंटू, ठीक है, टेन टू की पावर माइनस फाइव, ठीक है, माइनस फाइव कैसे, एक बार फिर से देख लेते हैं। ये नीचे जाएगा, ठीक, नीचे गया टेन टू माइनस टेन हो गया, पांच ऊपर चला गया, ठीक है, तो टेन टू माइनस फाइव आ गया। बिल्कुल करेक्ट बात है। आंसर वो किसमें कह रहा है, एमएम में कह रहा है भैया, मिलीमीटर में आंसर कह रहा है, इसका मतलब टेन टू माइनस थ्री में, तो answer will be five point eight nine into ten to की पावर माइनस थ्री, ठीक है। अब जो बेस्ट आंसर है वो चेक कर लो, answer will be B option, five point nine into ten, approximately five point nine M M इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर थोड़ा सा कैलकुलेशन यूनिट इन सब का इस्तेमाल होता है। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी से ट्राई करो।
जल्दी। In YDSC certain point on the screen path difference, अच्छा पाथ डिफरेंस दे दिया है, ratio of the intensity at that point to the centre of the bright fringe. बहुत अच्छा सवाल है बेटा, ट्राई करो जल्दी से, ट्राई मारा, देखो ध्यान से। बेसिकली इसमें सारा सवाल, अ, यहाँ पे खेल दिया है कि जो इंटेंसिटी होती है, ठीक है, अगर पाथ डिफरेंस अलग-अलग होगा किसी एक जगह पर, मान के चलो दो आपने पॉइंट्स पकड़ लिए, दोनों पॉइंट्स पर पाथ डिफरेंस अलग-अलग है, तो जाहिर सी बात है फेज डिफरेंस भी अलग-अलग होगा, और फेज डिफरेंस अलग-अलग होगा तो उन पर इंटेंसिटी भी अलग-अलग होगी, ठीक है। तो बेसिकली यही सारा खेल उसने खेल दिया है। उसने बोला कि find the ratio of the intensity of the light at a point to that centre of the bright fringe. भैया centre of the bright fringe तो मुझे पता है इंटेंसिटी मैक्सिमम होती है, तो एस वन एस टू की स्लिट अगर मैं दोनों को इक्वल मान लूं, मतलब I one बराबर आई टू मान लूं, तो इसका मतलब ये तो तुम्हें क्लियर है कि sir I max will be four I naught, ठीक, सेंट्रल मैक्सिमा पे। अब उसने बोला भैया ऐसी जगह पे जहां पर पाथ डिफरेंस कितना है सर, डेल्टा एक्स जो है वो है एक बटा एट ऑफ लैम्डा, ठीक, ठीक है सर, ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, डेल्टा एक्स हमें निकल के आ गया। हमें कहां पे पहुंचना है, इंटेंसिटी पे पहुंचना है। तो शायद आपको फॉर्मूला मालूम हो इंटेंसिटी का, बेसिक फॉर्मूला होता था आई बराबर I one plus I two plus two root I one I two into cos delta phi, जहां पर डेल्टा फाई क्या होता था, फेज डिफरेंस, ठीक। तो अगर मैं यहां से पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस के बीच का रिलेशन अप्लाई करूं तो आपको मालूम होगा रिलेशन जो होता था phase difference upon two pi equal to path difference upon lambda, और पाथ डिफरेंस अपॉन लैम्डा कितना है भाई साहब, एक बटे आठ। तो जो फेज डिफरेंस निकल के आया मेरे भाई वो टू पाई बाई एट आ गया, मतलब पाई बाई फोर आ गया, आ गया, मजा आ गया, मजा, ठीक। मतलब intensity equal to I one plus I two plus two I one I two, I one I two दोनों को मैंने बराबर मान लिया, into cos pi by four, ठीक। थोड़ी कैलकुलेशन आएगी, चलने तो कोई बात नहीं। I naught plus I naught two I naught plus two I naught cos pi by four, cos pi by four कितना होता है वन बाई रूट टू, ये ले, खत्म सवाल। अब ये आपने इंटेंसिटी निकालनी, इसका इसके साथ रेशियो निकालना है, तो आपका जो आंसर होगा ना मेरे भाई, आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये, ये कितना टू आई नॉट प्लस ये रूट टू से कैंसिल मारो उसको, root two I naught by four I naught, ये है तुम्हारा आंसर। अब चेक कर ले भैया जो भी आंसर जा रहा है इसके बाद I naught I naught I naught cancel out हो गया, चार, ये दो, दो और रूट टू होता है वन पॉइंट फोर, ठीक, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट फोर बटे चार, अप्रोक्सीमेटली आठ सौ बत्तीस बचा दो पॉइंट एट फाइव के आसपास आंसर जा रहा है। D option is a correct answer. Clear है? सवाल थोड़ा सा ठीक था, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा इसमें कैलकुलेशन वगैरह थी यहां पर। तो I hope ये सवाल आपको वाकई अच्छा लगा होगा, और ये सवाल सच में अगर आपने कर लिया तो इसका मतलब मैं मान लेता हूं कि इससे रिलेटेड जितने फॉर्मूलेज हैं, intensity, path difference, phase difference, उसमें आप लोग खेलना सीख गए हो, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारे सामने ये रहा, ठीक है, ये one of the favourite question है JEE Main का, मैं इसलिए इस सवाल को लिया हूँ। ये मैं पहले डिलीट करने वाला था, लेकिन है बहुत ही आसान, लेकिन ये बहुत ही बेशरम आर्टिकल है, बार बार आता रहता है, हर बार आता रहता है। स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें जल्दी से, फटाक से, मैं यहीं पर ही हूँ। चलो, इसने बोला यार जब हम लोगों ने 700 नैनोमीटर की लाइट यूज करी तो 16 फ्रिंजेस बनी, ठीक, और जब हम लोग 400 की इस्तेमाल करेंगे तो कितनी फ्रिंजेस बनेगी। तो काफी बच्चे इसमें फॉर्मूला ही लगा देते हैं कि sir N one lambda one, N one lambda one बराबर एन टू लैम्डा टू, ठीक है सर, एन वन कितना था 16, लैम्डा वन कितना था 700, बराबर एन टू कितना है, एन टू, एन टू पता नहीं, और लैम्डा टू कितना है 400। सर ये कैंसिल आउट हो गया, ये चार बार कार्ड कैंसिल आउट है, एन टू बराबर कितना निकल के आ गया 28, खत्म सवाल। 28 आ गया कोई, ए ऑप्शन इज करेक्ट। हाँ भैया बिल्कुल, ऐसा क्वेश्चन जेईई एडवांस में भी आया था बेटा, JEE Main में भी आया था। बेसिकली ये तो मैंने डायरेक्ट शॉर्टकट लगाया, वैसे सही तरीका क्या होगा? सही तरीका तो ये होगा कि suppose length of the screen is L, ठीक है, मान के चलो जो स्क्रीन है उसकी लेंथ एल है, ठीक। अब जितने उसमें, अ, जो है तेरा ब्राइट या मैक्सिमा जितने बने हैं, अगर मैं उनको बीटा से मल्टीप्लाई कर दूँ, सेंट्रल मैक्सिमा को भूल जा थोड़ी देर के लिए, अगर मैं ऐसा बोलूं, देख फील ले थोड़ी देर के लिए कि मैं तुझे ऐसा बोलूं, देखो भैया S one S two two source यहाँ पे थे और ये रहा एस वन, ये रहा एस टू और ये रहा आपका सेंट्रल मैक्सिमा। थोड़ी देर के लिए मैं कह देता हूँ कि यार जो बीटा की वैल्यू है, सपोज बीटा बराबर सपोज 10 सेंटीमीटर है, लेट मान के चल ले, ठीक, ठीक है सर। और ये वाली जो डिस्टेंस है, ये वाली मैं बोलूं पूरी स्क्रीन 1 मीटर बड़ी है, 1 मीटर, ठीक, 1 मीटर बड़ी का मतलब ये कितने मीटर है, 50 मीटर। तो इसका मतलब यहाँ पहला ब्राइट बना होगा, यहाँ दूसरा ब्राइट बना होगा और यहाँ पर दसवां पांचवा ब्राइट बना होगा, तभी तो ऊपर 50 जाएगा, तो पचास, सॉरी, 50 सेंटीमीटर ऊपर जाएगा, ठीक, बीटा 10 है यहाँ पर, तो इसका मतलब 5 ब्राइट ऊपर, 5 ब्राइट नीचे और एक central bright. In that case ये जो मैंने डाटा ले लिया, यहाँ पर कितनी ब्राइट फ्रिंजेस बन जाएँगी आपकी, 11 बन जाएँगी, ठीक है, ठीक है सर, 11 बन गई। अब सपोज एग्जाम्पल के तौर पे आपने बोला कि सर जो बीटा था ना, बीटा, सो जो लैम्डा था ना, लैम्डा, सपोज लैम्डा मैंने आधा कर दिया, लेट, अब दूसरी लाइट फेंक के मारी जिसका वेवलेंथ आधा है, जैसे यहाँ पे कुछ और कर दिया था, ठीक। तो सर लैम्डा आधा करने का मतलब क्या हो गया सर, बीटा बराबर लैम्डा डी बाई डी, तो बीटा भी आधा हो गया। अब जब बीटा आधा हो गया तो पहले अगर बीटा मेरे भाई 10 था तो अब बीटा 5 हो गया, तो इसका मतलब अब स्क्रीन पर ज्यादा स्क्रीन आ जाएँगे, ज्यादा नंबर ऑफ मैक्सिमा ऑब्जर्व होंगे, ज्यादा फ्रिंजेस आपको दिखाई देंगी, ठीक। तो बेसिकली ज्यादा दिखाई देंगे तो जाहिर से वो नंबर ऑफ, अ, जो फ्रिंजेस हैं ऑन द स्क्रीन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो बेसिकली जो मैं आपसे बात कहना चाह रहा हूँ, अंदर की जो बात है, ये फॉर्मूला भले ही तू लगा ले एन वन लैम्डा बराबर एन टू लैम्डा टू, बिना दिमाग लगाए आंसर निकल कर आ जाएगा, लेकिन तेरे को मालूम होना चाहिए कि भाई साहब कल को अगर इस तरह का गेम खेल दिया उसने कि भाई ये बता दो सेंट्रल मैक्सिमा के ऊपर कितना ब्राइट फ्रिंजेस बनेगी या नीचे कितना बनेगी, तो पैटर्न तेरे को मालूम होना चाहिए कि जैसे जैसे ऊपर बनती चली आएंगी वैसे वैसे आपकी किधर बनती चली आएंगी, नीचे बनती चली आएंगी, और सेंट्रल मैक्सिमा वाले को जरूर काउंट करना है, ठीक है। चलो मैं इसको मिटा देता हूं क्योंकि सवाल तो हम कहीं और ही निकल गए थे, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा सा अब अजीबोगरीब सवाल ले लेते हैं, सीधे सीधे सवाल बहुत हो गए। हाँ ये है बहुत अच्छा सवाल, जेईई एडवांस लेवल के लिए है। जल्दी से स्क्रीन को पॉज करें बेटा, ट्राई करें फटाक से। ट्राई मारा, देख अच्छा सवाल था ये, ठीक है, अच्छा हुआ मिल गया क्वेश्चन, ध्यान से समझ। वो ये कहना चाह रहा है क्वेश्चन में कि सर देखो क्या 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 क्या, in the diagram below PQ are the two equally intense coherent source emitting radiation of wavelength 20 metre. ठीक है भैया, लैम्डा बराबर 20 मीटर दे दिया, चलो ठीक है। The separation between P and Q is 5 metre. P और क्यू के बीच का जो सेपरेशन है मेरे भाई वो उसने दे दिया है 5 मीटर, ठीक है, ओके। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, मुद्दे की बात करो यार, ये सब चीजें तो पता है, ठीक है, देखते ही समझ में आ रही है क्या कहना चाह रहा है। हाँ, phase of P is ahead of that of Q by 90 degree. इसका मतलब अगर इसका फेज मैं जीरो मानूं तो ये इससे 90 आगे, जीरो तो नहीं हो, लेकिन ठीक है, मैं ये अपने लिए लिख रहा हूं कि P का जो फेज है वो Q से 90 डिग्री आगे है। अब उसने बोला भैया A, B और C पर बता दो इंटेंसिटी क्या होगी। शुरू करते हैं, ध्यान से समझ। सबसे पहले अगर मैं बात करूं B की, तो भैया B को अगर अपन ज्वाइन, ज्वाइन करेंगे, ध्यान से देखना, इसको इससे, इसको इससे अगर मेरे भाई तू कनेक्ट करेगा तो ये दोनों लेंथ क्या आ गई, बराबर आ गई। दोनों लेंथ बराबर आ गई तो पाथ डिफरेंस क्या हो गया, जीरो हो गया। पाथ डिफरेंस जीरो हुआ तो पाथ डिफरेंस की वजह से जो फेज डिफरेंस है वो जीरो हो गया, लेकिन एक्चुअल फेज डिफरेंस जीरो नहीं हुआ, एक्चुअल फेज डिफरेंस तो है, किसकी वजह से, इनके शुरू में जो फेज है उसकी वजह से। तो मैं ये बोल सकता हूं कि सर यहां पे जो मेरे को फेज डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा वो हमको देखने के लिए मिलेगा कितना, 90 का। क्यों? क्योंकि पाथ डिफरेंस क्या हो गया, जीरो। तो पाथ डिफरेंस वाला तो फेज डिफरेंस नहीं आया, रास्तों की वजह से तो फेज डिफरेंस नहीं आया है, लेकिन टी इक्वल टू जीरो की वजह से फेज डिफरेंस आ गया था 90 डिग्री। तो मैं अगर बात करूं भैया बी पर इंटेंसिटी बता दो, इंटेंसिटी एट बी, तो आप बोलोगे कि सर इंटेंसिटी का फॉर्मूला जो होता था, अगर पार्ट, अगर आपको फेज डिफरेंस मालूम हो तो वो होता था four I naught cos square phi by two. I hope ये आपको मालूम होगा, ठीक। तो यहाँ फेज डिफरेंस कितना है, 90 डिग्री का। तो जैसे ही मैं यहां पर रखूंगा 90 डिग्री, वहां वैल्यू पुट करो तो ये आ जाएगा four I naught cos square 90 बटे दो, मतलब 45, ठीक है। कॉस स्क्वायर 45 मतलब वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर, तो ये निकल के आ जाएगा टू आई नॉट। भैया बी पे इंटेंसिटी पता चल गई, टू आई नॉट होगी, ठीक। चलो अब चलते हैं अगले वाले पार्ट पर, किस पे, किस पे मारे अटैक, चलो सी पे मारते हैं। ये तो हो गया बी का, अब बात करते हैं सी की, ध्यान से समझना। अगर मैं बात करूं सीपी, तो देख पी से एक वेव आएगी गुलाबी वाली, ये वाली आगे चल गई, ठीक है सर, और क्यू से वेव आएगी, ये वाली होगी सर। तो अगर मैं सी पे पाथ डिफरेंस पूछूं तो शायद आप ये बता सकते हो कि सर पाथ डिफरेंस होगा इस लेंथ के बराबर।
ठीक है, पाथ डिफरेंस कितना होगा सर? पीसी माइनस क्यूसी, इसमें से ये घटा देगा तो पाथ डिफरेंस आ जाएगा। दोनों वेव के चलने वाला रास्ता, दोनों वेव के द्वारा चला गया जो रास्ता था उन रास्ते का डिफरेंस, और इनके बीच का गैप कितना था? 5 मीटर। इसका मतलब एट सी, ध्यान से देखना, मैं लिख सकता हूं डेल्टा एक्स बराबर निकल के आया 5 मीटर, लेकिन ये ओनली रास्ते वाला है, ठीक है। इसमें मैंने ये, ये 90 वाला 0 वाला कंसीडर नहीं किया, ये कौन सा वाला भाई साहब? ओनली रास्ते वाला है। तो मैं लिखूंगा सर ठीक है, इसको अच्छे से लिख लेते हैं, ड्यू टू पाथ ओनली, ठीक, बराबर 5 मीटर। अब ये, अ, वेवलेंथ कितना था? 20, इसका मतलब सर ये लैम्डा बाई 4 है। जो लैम्डा की वैल्यू अगर 20 है तो लैम्डा बाई 4 आपका 5 मीटर हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि यार सी पॉइंट पे ना यहां से जो वेव चल के आई है रास्तों के कारण उनका जो पाथ डिफरेंस आया है वो कितना आया है? लैम्डा बाई 4 आया है। और ये रिलेशन आपको पता होगा भैया, अभी थोड़ी देर पहले बताया था मैंने, डेल्टा फाइव अपॉन टू पाई बराबर delta x upon lambda. Check करके देख, अगर मैं यहां पर डेल्टा एक्स की वैल्यू जो भी थी लैम्डा बाई 4 पुट करूंगा, लैम्डा बाई 4, ठीक, लैम्डा बाई 4, लैम्डा से लैम्डा कैंसिल आउट हो जाएगा, 1 बाई 4, 2 पाई उधर चला गया तो डेल्टा फाई आ गया 90 डिग्री। इसका मतलब ये हुआ इसकी वजह से 90 डिग्री का फेज डिफरेंस भी देखने के लिए मिला। अब सुनो, अब 90 डिग्री तो मिल गया भैया रास्ते की वजह से, पहले कौन पहुंचेगा? ध्यान से समझना, एक वेव यहां से चली, एक वेव यहां से चली, पहले कौन पहुंचेगी? पी वाली, ठीक है सर। तो इसका मतलब 90 डिग्री का जो फेज डिफरेंस आया है वो तो रास्ते की वजह से आया है, जिसमें पी का फेस आगे होगा 90, और शुरू से ही 90 degree by T equal to 0 पर पी का फेस 90 डिग्री वैसे ही आगे था। तो भैया ये तो कहानी ऐसी हो गई कि भाई साहब 90 डिग्री तो पहले से आगे था और 90 डिग्री रास्ते की वजह से आगे हो गया। तो इसका मतलब मैं डेट सी पर डेल्टा फाई सीधा लिख सकता हूं, कितना हो जाएगा? तो बोलेगा 90 प्लस 90 बराबर 180। बात समझ में आ रही है? इट इज लाइक एक तेज दौड़ने वाला बच्चा है, ठीक है, वो तेज दौड़ने वाला, एक तो वो पहले तेज दौड़ गया और एक पहले ही दौड़ गया, ठीक है। सपोज दो बच्चे हैं, बोले भैया दौड़ना स्टार्ट करो भाई, एक तेज दौड़ता है एक धीरे दौड़ता है, ठीक है। जैसे ही टी इक्वल टू जीरो पे आपने स्टॉप वॉच ऑन करी, उससे पहले ही तेज वाला दौड़ गया, ठीक है, तो पहले ही दौड़ गया एक तो, और ऊपर से वो जब ड्यूरिंग द दौड़ना वो वैसे ही तेज दौड़ रहा है, तो जाहिर सी बात है जो अगर अपन वहां पर केस, इस वाले केस में अगर मैं बात करूंगा कि फेज डिफरेंस क्या होगा तो वो तो ऐड हो जाएगा दोनों। तो 180 डिग्री का फेज डिफरेंस का मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब अब जो इंटेंसिटी मिलेगी ना, इंटेंसिटी एट सी, वो आपको क्या मिल जाएगी? जीरो, क्योंकि जैसे आप यहां पर 180 पुट करोगे 180 बाई 2 हो जाएगा 90, और कॉस 90 क्या होता है मेरे भाई? जीरो होता है। इसका मतलब सी पर इंटेंसिटी क्या हो गई? जीरो। लेकिन अगर मैं ए पे बात करूंगा, ठीक, तो ए पे जो फेज डिफरेंस है वो तुझे जीरो देखने के लिए मिल जाएगा। क्यों जीरो देखने के लिए मिल जाएगा? क्योंकि मैं कैलकुलेशन दोबारा तो करूंगा नहीं भाई साहब। क्यों? देख सर, क्यू से यहां पहुंचा वेव और पी से वहां पहुंची वेव, मैंने कहा ठीक है, दोनों के बीच में जो पाथ डिफरेंस होगा वो आएगा लैम्डा बाई 4 का, तो रास्तों की वजह से फेज डिफरेंस कितना आएगा? 90 डिग्री का, उसमें ये 90 डिग्री आगे होगा, ठीक, लेकिन टी इक्वल टू जीरो पर फेज वाइज ये 90 डिग्री वैसे पीछे है, तो इसका मतलब इसका जो, जो ओवरऑल इफेक्ट है वो क्या हो जाएगा, तेरा नलीफाई हो जाएगा। जैसे कि एक तेज दौड़ने वाला बच्चा है, एक धीरे दौड़ने वाला बच्चा है, टी इक्वल टू जीरो पे तूने क्या किया कि भैया जैसे टी इक्वल टू जीरो उससे पहले ही धीरे वाले को भगा दिया, बोले भाग यहां से, तो पहले भाग ले यहां से, ठीक। और जैसे टी इक्वल टू जीरो हुआ तो पता चला कि वो दूसरा बंदा होता है धीरे वाला पहले ही आगे निकल चुका है, अब तेज वाला दौड़ेगा, और दोनों ने आपस में क्या करा भाई साहब, एक ही टाइम पे दोनों एक जगह पर पहुंच गए। तो बिल्कुल उसी प्रकार यहां पर कि टी इक्वल टू जीरो पर ये पहले से ही 90 डिग्री का फेज डिफरेंस पीछे था और रास्ते की वजह से इस पर 90 डिग्री का फेज डिफरेंस एक्स्ट्रा आ गया, क्योंकि जाहिर सी बात है जब वेव यहां से चलेगी तो ये वाली वेव जल्दी पहुंचेगी वहां पर, डिस्टेंस कम है वहां पर, तो इन दैट केस मैं बोलूंगा फेज डिफरेंस हो जाएगा आपका जीरो। और जैसे ही भैया यहां पे जीरो पुट करेगा, यहां पर नेट जीरो लिखेगा, तो जो इंटेंसिटी एट ए तेरे को देखने के लिए मिलेगी वो तुझे देखने के लिए मिलेगी फोर आई नॉट, मतलब यहां पे मैक्सिमा, ठीक है, तू बोल सकता है कि maxima intensity will observe here. तो अब भैया रेशियो पूछ ले, किसकी पूछ रहा है, ए बी सी, ए, ए पर कितनी फोर आई नॉट, बी पे कितनी two I naught, four is to two is to zero, मतलब two is to one. D option is correct, हाँ डी करेक्ट है। मुझे आंसर रटे हुए नहीं है भाई, ठीक है, एक बार मैच कराना भी ठीक है, पता चला वहां पे आंसर कुछ और लिखा हो, ठीक। आई होप समझ में आ गया होगा तुझे। यहाँ पे काफी कुछ सीखने के लिए मिला हम लोगों को कि पाथ डिफरेंस बेसिकली, मैं बेसिकली ये दो ही नहीं है, ऐसे मान के चल तीन तीन तरीके पाथ डिफरेंस की कैलकुलेशन तीन तीन तरह से आ सकती है। पहली तो टी इक्वल टू जीरो पे पहले ही फेज डिफरेंस दे दिया हो, बात समझ में आ रही है, रास्तों की वजह से आया हो, और इसमें तो रिफ्लेक्शन नहीं हुआ है, तुम लोगों ने पढ़ा होगा रिफ्लेक्शन में भी आ जाता था, जैसे ही रिफ्लेक्शन होता था रेयर से डेंसर मीडियम में रिफ्लेक्शन होता था एडिशनल हाँ वन एटी डिग्री का फेज डिफरेंस आता था, तो उसकी वजह से ही पाथ डिफरेंस का जो है पाथ डिफरेंस की कैलकुलेशन को कंसीडर करके चलनी पड़ती थी। खैर आई होप ये सवाल समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तेरे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। हाँ थोड़ा सा मजेदार सवाल है, ट्राई मार बेटा जल्दी से कर लिया ट्राई, ठीक है। कितने लोगों ने यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है फ्रिंज बिट से एन निकालने की कोशिश की, वो जरूर टाइप करें, क्योंकि वहां तक इस सवाल में पूछ नहीं रहा है, ठीक। इस क्वेश्चन में उसने बस केवल ये पूछा है कि भैया इस जगह पर पाथ डिफरेंस बता दो, किस जगह पर, इस जगह पे पाथ डिफरेंस बता दो। तो पाथ डिफरेंस और जगह, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, पाथ डिफरेंस और जगह के बीच का रिलेशन मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि delta x equal to D into Y by capital T. मगर हाँ ये कब आता था, ये उस एजम्पशन के बाद आता था जब थीटा क्या होता बहुत स्मॉल होता था। तो शायद उसने यही पूछा है, then path difference between the waves which are reaching this point from the slit is close to, कौन सा पॉइंट सर, ये वाला पॉइंट। तो चुपचाप वैल्यू पुट कर दो स्मॉल डी। स्मॉल डी क्या होता था, उनके बीच का गैप, ठीक, दोनों एस वन एस टू के बीच का गैप जो कि कितना है one M M into Y, Y कितना है one point two seven into ten to की पावर माइनस थ्री बटे कैपिटल डी। कैपिटल डी कितना भाई साहब, सौ सेंटीमीटर।
मतलब एक मीटर, सीधा एक मीटर लिख दे, खत्म कहानी। <coughs> तो डेल्टा एक्स कितना निकल के आ गया भाई, ये आ गया 1.27 इंटू टेन टू के पावर माइनस सिक्स माइक्रोमीटर। कौन सा आंसर जा रहा है भाई? A option is correct. Clear है? ठीक है, तो इस चीजों का भी ध्यान रखें, ठीक है। ऐसा नहीं आंख पे पट्टी बांध दिया दौड़ना शुरू कर दिया भाई कि हम तो, हमें तो एक ही फॉर्मूला मालूम है डेल्टा एक्स बराबर एन लैम्डा, और कुछ लोग यहाँ पर एन लैम्डा पुट करके हो सकता है वो एन निकाल रहे हो, ठीक है। तो अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो शायद उन्होंने नंबर ऑफ मैक्सिमम मिनिमम निकाल लिया उस जगह पर जो कि आपसे पूछ नहीं रहा है, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारे सामने ही रहा, थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी लेना बहुत जरूरी था बेटा। स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें, डिफ्रैक्शन का सवाल है। चलो चलो शुरू करते हैं भाई। ये विजिबल लाइट है, वेवलेंथ उसने दे दी है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। और क्या सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट में उसने बोला डिफ्रैक्शन पैटर्न ऑब्जर्व हुआ है। डिफ्रैक्शन पैटर्न में आपको शायद रिजल्ट याद हो, एक ही तो फॉर्मूला होता था क्या कि sir D sine theta equal to N lambda, ठीक है, यही था, ठीक है सर, ओके। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहां पर एन क्या होता था, नंबर ऑफ मिनिमा होता था। अब उसने बोला it is observe that second diffraction minima जो है 60 डिग्री पर हुआ है, तो इसका मतलब मैं लिख सकता हूं कि डी साइन 60 बराबर 2 लैम्डा, एन की वैल्यू मैंने यहां पर 2 पुट कर दी। अब उन्होंने बोला फर्स्ट मिनिमा बता दो कितने एंगल पर होगा, मतलब जब एन की वैल्यू 1 होगी, ठीक है, तो बता दो थीटा कितना होगा, तो डी साइन थीटा 1 हो गया सवाल। रेशियो ले लो, सवाल खत्म। आजा जल्दी से रेशियो लो जरा थोड़ा सा, जैसी रेशियो लोगे ये आया डी से डी कैंसिल आउट हो गया, sine 60 by sine theta 1 equal to 2, ये उधर गया ये इधर गया, साइन थीटा 1 बराबर साइन 60 बाई 2। अब भैया हमारा काम तो ही खत्म हो गया, ठीक है। अब इसके बाद सॉल्व करने का तरीका देख ध्यान से देख, साइन 60 क्या हुआ, root three by two, root three कितना होता है one point seven three, two और टू कितना हो जाएगा यहाँ पे 4, तो भैया अगर इसको डिवाइड मारूंगा तो चार चौक सोलह, ठीक है, बचा एक, और चार तिया बारह, तकरीबन पॉइंट फोर थ्री जाना है। अब कौन सा आंसर इसमें होगा, अब इसके लिए फाइट है बेटा, ठीक है, इसमें थोड़ी सी तेरे को मैथमेटिक्स लगानी पड़ेगी क्योंकि हमें वैल्यूज रटी हुई नहीं है, लेकिन फिर भी हमें एक बार देखना पड़ेगा क्या क्या वैल्यूज यहाँ पे जा सकती हैं। अगर अपन ध्यान दें, साइन 30 की वैल्यू कितनी होती है, 0.5, ये कितना है 0.43, तो 0.5 से कम, इसका मतलब एंगल 30 से तो कम होगा। अब 30 से कम में 45 कैंसिल आउट हो गया, ठीक, अब या तो 25 है या फिर 20 है, इन दोनों में से कोई एक आंसर है, ठीक। एग्जामिनेशन में कैसे पता करेंगे, ना तो हमको 25 मालूम है, ठीक, ना ही हमको 20 मालूम है, क्या होता है। तो थोड़ा सा सोचो किस तरीके से जो है अपन यहां पर 20 डिग्री किस तरीके से पहुंच सकते हैं या 25 डिग्री, कोई सा भी कॉम्बिनेशन। एग्जामिनेशन में सपोज आप बैठे हो और इस तरह आपके फंस गए कि आपको साइन 28, किसी को नहीं मालूम होता है 20 डिग्री 24 डिग्री क्या होता है, किस तरीके से आप यहां पे डील करेंगे। क्लियर है? तो मेरे हिसाब से इसको तोड़ने की कोशिश करो। देखो ऐसा समझो कि जैसे कि मैं आपसे बोलूं कि साइन 45 आपको मालूम है, ठीक है सर, अच्छा 60 आपको मालूम है और 37 आपको मालूम है। 60 और 37 के बीच का अगर अपन गैप देंगे, ठीक, तो वो जाएगा 23 डिग्री के आसपास। शायद वहां से हम लोग यहां पे निकाल पाए 60 माइनस 37, ठीक है, ठीक, ये कितना आएगा, अ, ये आएगा 23 डिग्री। तो एक बार इसकी वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक, थोड़ा सा आइडिया हमको लग जाएगा। तो ये आपका कितना हो जाएगा, साइन 23 डिग्री। सही लिख रहे हैं ना भाई साहब? हाँ सही लिख रहे हैं। तो अगर मैं निकालूं तो अब इसमें फॉर्मूला लगा दे, sine A cos B minus cos A sine B. अगर मैं लगाऊंगा sine A root three by two, cos B चार बटे पांच minus cos A half into sine B तीन बटे पांच। अगर अपन इसको सॉल्व करेंगे, मुश्किल नहीं, आसानी है, देख ध्यान से, 10 तो एलसीएम निकल के आ गया, चार रूट थ्री, रूट थ्री कितना होता है वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक, तो वन पॉइंट सेवन थ्री को चार से मल्टीप्लाई कर, चार से कर मल्टीप्लाई चार तिया बारह, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस और एक उनतीस, चार ही करना चार दो छह, ठीक है, माइनस तीन बटे दस। देख कितना बढ़िया सॉल्व होकर आंसर निकल कर आ रहा है। That means ये निकल के तेरा आ जाएगा, कितना आ जाएगा भाई थ्री पॉइंट नाइन टू, मतलब पॉइंट थ्री नाइन, मतलब अप्रोक्सीमेटली फोर जा रहा है यार ये, ठीक। तो इसका मतलब साइन तेईस डिग्री जो आया वो चार से थोड़ा सा कम आया। हमारा जो आंसर है वो चार मतलब सॉरी पॉइंट फोर, यार मैंने चार लिख दिया यार यहाँ पर, बाद में तुम लोग देखते हो कि क्या गलती कर दी छोटी सी, पॉइंट फोर, ठीक है। तो साइन तेईस डिग्री की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली पॉइंट फोर आई है और हमारा जो आंसर है वो पॉइंट फोर से थोड़ा सा ज्यादा है। साइन क्योंकि इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, 90 डिग्री तक उसकी वैल्यू इंक्रीज करती है, तो तू भी थोड़ा सा बढ़ा दे, तेईस आया ना, तेईस से थोड़ा सा बढ़ा दे, चौबीस कर दे, पच्चीस कर दे, तो best answer will be twenty five. बात समझ में आ रही है? देख मेरे सामने ऐसी कोई दवाई नहीं है मैं तुझे खिला दूंगा साइन की सारी वैल्यू याद हो जाए, लेकिन ये सवाल आए हुए हैं जेई एडवांस में, तेरे साथ ऐसा धोखा नहीं होगा क्योंकि जेई एडवांस यहां पे लिख देता है बगल में कि साइन 25 की वैल्यू इतनी है, साइन 20 की वैल्यू इतनी है, लेकिन jee mains में ऐसा होता रहता है। तो उसके लिए थोड़ा सा तेरे को इस तरीके से गेम खेलना पड़ेगा क्योंकि वहां पे तू कुछ समझ जा, तेरे साथ कोई नहीं होगा, बस तू ही होगा, ठीक है। तो इस हिसाब से देख, मेरे साथ होता था कभी तो मैं तो इसी हिसाब से कोई भी एंगल यहाँ पे सेट कर लिया करता था, वहां से अप्रोक्सीमेट वैल्यू वहां निकालने की कोशिश करता था। तीन चार पिछली तीन चार वीडियो में तू देख भी चुका होगा ये चीज किस तरीके से मैं अप्रोक्सीमेशन के साथ खेल लेता हूं। आप लोग भी ये चीज, अ, खेलने की कोशिश करो ताकि एक ही बार में आपका भी आंसर निकल के आए, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन, ये सवाल लेना बहुत जरूरी था। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे ये रहा, ट्राई मार जल्दी फटाक से। वाइड एसी एक्सपेरिमेंट, लाइट दे रखा है, इंटरफेरेंस पैटर्न है, डिस्टेंस बिटवीन द स्लिट दे रखा है, एंगुलर बिट, ओए होमवर्क है, फॉर्मूला सवाल है एंगुलर बिट का, this is your homework. I think आपको फ्रिंज बिट एंगुलर बिट के फॉर्मूला आपको सारे क्लियर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये ले, स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें, मैं इधर हूं, किनारे हो गया ले भाई साहब।
चलो उन्होंने बोला भाई साहब दो लाइट वेव है, ठीक है, दोनों की वेवलेंथ है, ठीक है, सेम है, लैम्डा है, ठीक है, दे शुरू में दोनों सेम फेज पर है, होने दे। अब क्या हुआ, एक वेव जो है L1 distance चली पानी में, N1 मान के चल पानी है, और दूसरी वेव जो थी वो L2 distance चली तेल में, मतलब एक N1 medium में चली है और एक N2 medium में चली है। अब उसने पूछा है, ठीक है भाई साहब, उसने पूछा है after this the phase difference between the two wave is. देख सुन मेरी बात, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कशन किया था इस सवाल में, याद है आई ए बी सी इंटेंसिटी वाला जो सवाल था, वहां पर इनिशियली फेज डिफरेंस दे रखा था दोनों वेव के बीच में। यहां पर क्या बोला उसने, दोनों लाइट वेव के बीच में शुरू में कोई भी फेज डिफरेंस नहीं है, जो भी फेज डिफरेंस आएगा रास्तों की वजह से आएगा। तो एक वेव ऐसी है जो N1 medium में L1 distance चली है और एक वेव ऐसी है जो N2 medium में L2 distance चली है। उसने बोला फेज डिफरेंस बता दो, इसका मतलब जो भी फेज डिफरेंस आएगा वो ड्यू टू पाथ डिफरेंस आएगा। तो आप पाथ डिफरेंस निकालने की कोशिश करते हैं। तो क्या मैं ऐसा बोलूं कि सर पुरानी एक चीज मैं आपकी रिवाइज करा रहा हूं कि अगर लाइट, अगर लाइट, ध्यान से सुनना मेरी बात, टी डिस्टेंस कवर करती है म्यू मीडियम में तो वो इक्विवेलेंट होती है म्यू टी इन वैक्यूम के। मैं फिर से बोल देता हूं, लाइट का किसी मीडियम में जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, लाइट का किसी मीडियम में टी डिस्टेंस चलना इज इक्विवेलेंट टू वैक्यूम में म्यू टी डिस्टेंस चलना। तो इसका मतलब ये हुआ कि सर जो भी लाइट थी यहां पर, कौन सी वाली लाइट सर, ये वाली जो लाइट थी वो L1 distance चली है, ठीक है, और कितने भाई साहब N1 refractive index में चली है, तो किसी मीडियम में L1 चलना is equivalent to mu into L1 vacuum में चलना। इसका मतलब तू बोलेगा यहां पर सब म्यू इंटू L1 vacuum में इतनी चली है कायदे में। हम लोग क्या करते थे, इक्विवेलेंटली वैक्यूम के टर्म में लिख लेते हैं, ठीक है सर। वही दूसरी L2 चली है कितने भाई साहब N2 में, तो इसका मतलब वैक्यूम से अगर कंपेयर करेंगे तो वैक्यूम के करस्पॉन्ड तो बोलेगा sir it is equivalent to vacuum में N2 into L2 चलना। एक लाइट इतना चली, एक लाइट इतना चली, path difference will be this, ठीक। और ये तुम्हारा निकल के आ गया पाथ डिफरेंस डेल्टा एक्स, और ये आपको पता ही है पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस के बीच का रास्ता क्या, डेल्टा एक्स अपॉन लैम्डा बराबर डेल्टा फाई अपॉन टू पाई। आप सीधा बोलोगे sir this is equal to delta phi by two pi into lambda, ठीक है। तो डेल्टा फाई कितना हो जाएगा, two pi by lambda into N one L one minus N two L two. भैया चेक करिए कौन सा आंसर है, ए ऑप्शन ही मैच करिए अपना, तो A is a correct option. Clear है। इसी बहाने तेरा जो है ऑप्टिकल, इसी को तो ऑप्टिकल पाथ बोलते थे, है ना, इसी को ऑप्टिकल पाथ बोलते थे। ऑप्टिकल पाथ भी तेरा रिवाइज हो गया। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। देख ऐसा समझ, किसी टी मीडियम में, सॉरी मीडियम नहीं, किसी म्यू मीडियम में टी डिस्टेंस चलना इज इक्विवेलेंट टू वैक्यूम में या हवा में म्यू टी चलना। ये लाइन कहीं नोट कर लेना, मैं बोल दे रहा हूं, लिख दे, कहीं गुपचुप बना के लिख दे। लाइट का लाइट का किसी मीडियम म्यू में, लाइट का किसी मीडियम म्यू में, खोपचा बना, नोट कर, लाइट का किसी मीडियम म्यू में टी डिस्टेंस चलना, टी डिस्टेंस चलना is equivalent to, is equivalent to, is equivalent to vacuum में म्यूटी चलना, वैक्यूम में म्यूटी चलना। उसके आगे लिख दे both will give the same phase difference. ठीक है, चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन तेरी स्क्रीन पे बेटा ये रहा, ट्राई मार जल्दी से फटाक से। ये क्या है, ऑरेंज लाइट वेवलेंथ दे दी है, सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन का सवाल है, जल्दी ट्राई मार जल्दी फटाक से। Maximum possible number of diffraction minima, कर लिया ट्राई? ठीक, देख भैया डिफ्रैक्शन में एक ही फॉर्मूला था, ठीक है, क्या कि डी साइन थीटा बराबर एन लैम्डा। ठीक है, उसने पूछा नंबर ऑफ मिनिमा बता दो, हम लोग यहाँ पे मिनिमा ही निकाला करते थे। तो अगर मैं वैल्यूज चेक करूँ तो मुझे एन की वैल्यूज चाहिए, तो एन बराबर निकल के आ जाएगा d sine theta by lambda. सही लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर? ठीक है, अब चेक करके बताओ, अगर मैं बात करूँ एन की मैक्सिमम कितनी वैल्यू पॉसिबल है, तो तू बोलेगा सर डी कितना है, डी दे रखा है पॉइंट सिक्स इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर। साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन, इस पे थोड़ी देर के बाद चर्चा करेंगे फिर से। लैम्डा कितना दे रखा है, सिक्स थाउजेंड इंटू टेन टू की पावर माइनस टेन। अगर इसको सॉल्व करें अपन, ये तो बड़ा खतरनाक जा रहा है भाई, ऊपर ले जा इसको नीचे लेके आ जा, ये जीरो देखो ये दशमलव हटाया, चार जीरो नीचे हो गए, ठीक है, ये चार जीरो ऊपर चले जाएँगे, ये आठ हो जाएगा, इसका मतलब ये निकल के आ गया सौ, मगर हंड्रेड आंसर नहीं है, अभी होल्ड कर, रुको जरा, ठीक। इसका मतलब एक साइड, अब अगर मैं यहां पे साइन थीटा की वैल्यू वन भी मान लिया हूं, तो तुम खुद बताओ साइन थीटा बराबर जब आप वन मान रहे हो तो थीटा की वैल्यू तो 90 डिग्री मान के चल रहे हो, तो थीटा 90 का मतलब क्या हो गया, वो अगर तुझे डिफ्रैक्शन पैटर्न याद हो तो थीटा 90 का मतलब क्या हो गया, वो तो फिजिकली पॉसिबल ही नहीं अचीव होना। तो इसका मतलब total number of minimum will absorb, ठीक है, वो कितने होंगे 99, वो वाला तेरे को यहां पे छोड़ना पड़ेगा, 99 ऊपर 99 नीचे, तो आंसर will be 99 plus 99 बराबर 198। क्लियर है? आ, 200 आंसर दे रखा है शायद, इसकी जगह 198 आप कर लीजिएगा। क्लियर? नेक्स्ट चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, स्क्रीन को पॉज करें बेटा, क्वेश्चन को ट्राई करें।
चलो, A YDSE experiment is performed using monochromatic light of wavelength lambda. Intensity of light at a point on the screen where path difference is lambda. अच्छा, पाथ डिफरेंस लैम्डा ही है, ठीक है, इस के यूनिट। अच्छा, बड़ी अच्छी बात है भैया, ठीक है। यार पाथ डिफरेंस अगर लैम्डा है तो एन लैम्डा के फॉर्म में जा रहा है, इसका मतलब मैक्सिमम बन रहा है, इसका मतलब चार गुना फोर आई नोट वहां पर इंटेंसिटी होगी। Intensity of a light at a point where path difference is lambda by six कितना होगा, मतलब वही सवाल हो गया है। ध्यान से देखो तो बोलेगा कि सर देखो यहां पर आ, ये लैम्डा पर के यूनिट है, इसका मतलब के को सीधा लिख सकता है तो फोर आई नोट है। अब आपसे जानना चाह रहा है कि जहां पर पाथ डिफरेंस कितना होगा, लैम्डा बाई सिक्स होगा। पाथ डिफरेंस से कम फील आती है, हम तो फेज डिफरेंस निकालेंगे। Delta phi upon two pi बराबर डेल्टा एक्स अपॉन लैम्डा, एक बटा छह, डेल्टा फाई बराबर कितना निकल के आ जाएगा, पाई बाई थ्री, ठीक है। ये तुम्हारा डेल्टा फाई निकल के आ गया है। तो मैं अगर अब आपसे पूछूं कि सर इंटेंसिटी बता दो कितनी होगी, आप लिखोगे four I naught cos square phi by two. भैया ये तो सिक्सटी डिग्री है, मैं तो तीस लिखूंगा इसको, ठीक है, बस खत्म, आंसर यही आ गया। अच्छा एन के बाई ट्वेल्व, ओके ये भी करना है, ठीक है। फोर के की जगह फोर आई नोट की जगह के लिख दे यहां पर, के इंटू कॉस थर्टी कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर। लेकिन इसकी वैल्यू आपको रखनी है एन के बटे बारह, ठीक है, एन के बटे बारह लिखेगा, देख के से के कैंसिल आउट हो जाएगा, एन बराबर निकल के आ जाएगा चार तिया बारह, एन बराबर निकल के आ जाएगा नाइन, खत्म सवाल। लास्ट में भी है गोचा, यहां पर भी छोटी सी गलती हो जाती है, कुछ नहीं, सिंपल फॉर्मूला पे सवाल है कि इतने पे पाथ डिफरेंस इतना था तो इतने, सॉरी इतने पाथ डिफरेंस पे इंटेंसिटी इतनी थी, तो अब अगर पाथ डिफरेंस इतना होगा तो इंटेंसिटी कितनी होगी, ठीक। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, ट्राई मारो। In YDSE experiment, width of one of the slit is three times the other slit. Width अगर अलग-अलग होती है तो इंटेंसिटी बेटा अलग-अलग हो जाती है, ठीक है। Amplitude of the light coming from a slit is proportional to the slit width. कितना अच्छा सवाल है, वो कहना चाह रहा है भैया जो एम्पलीट्यूड है ना वो स्लिट विड्थ के प्रोपोर्शनल है, ठीक है भाई साहब। Find the ratio of maximum to the minimum intensity, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। इंटेंसिटी जो होती है मैं आपको बता दूं, intensity directly proportional to amplitude square होती है, और I max और आई मिनिमम के बारे में शायद आपको पता हो, root I one plus root I two का होल स्क्वायर, और आई मिनिमम क्या होता है, root I one minus root I two का होल स्क्वायर। ये आपका होमवर्क है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा। If the source of light used in a YDSE experiment is changed from red to violet, लाल से वायलेट आपने जो है सोर्स को चेंज कर दिया है। लाल लाल का मतलब क्या हुआ कि सब पहले थी रेड, अब हो गया वायलेट, इसका मतलब लैम्डा आपने कम कर दिया। सीधी मुद्दे की बात ही है, कितना सिंपल सवाल है। लैम्डा आपने क्या कर दिया भाई साहब, कम कर दिया। और बीटा बराबर क्या होगा, बीटा बराबर होगा लैम्डा डी बाई डी, इसका मतलब लैम्डा कम हुआ तो बीटा कम हो जाएगा, बीटा कम हुआ तो इसका मतलब number of fringes on the screen भी बढ़ जाएंगी, बढ़ जाएंगी, ठीक। तो एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहना चाह रहा है उसने कि कंसेक्यूटिव Fringes line will come closer, बात तो सही है भैया, बिल्कुल सही बात है, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये ऑप्शन तो हमें सही मिल गया। Central bright fringe will become dark fringe, ना कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेंट्रल ब्राइट तो सेंट्रल ब्राइट ही रहेगा, वहां पे पाथ डिफरेंस जीरो था, ठीक। Next fringes will become brighter, नहीं भैया इंटेंसिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है जब तक वो खुद चेंज ना करते। Intensity of minima will increase, intensity of minima अगर आप लिमिट, अ, वही केस रखेंगे तो मिनिमा पे तो भैया इंटेंसिटी जीरो ही देखने के लिए मिलेगी। जैसा कि तू देख रहा है कितना सिंपल सवाल है, ओनली फॉर्मूला बेस्ड बीटा पे सवाल उसने पूछ लिया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। Two coherent source having the intensity ratio 2x produce an interference pattern. अच्छा, टू कोहेरेंट सोर्स है, इंटेंसिटी का जो रेशियो है दोनों की, मतलब I one by I two, two X दे रखा है, आपसे ये सारी वैल्यूज पूछिए बेटा, कैलकुलेशन वाला सवाल है, it's your homework. Componendo dividendo लगा देना, हो जाएगा आंसर यहां से, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन ये रहा। YDSE experiment, two slit are separated by इतना and the screen placed at 1 meter when the light of wavelength is used, fringe separate. यार मजाक चल रहा है क्या? है? होमवर्क बीटा उसने पूछ लिया, उससे फॉर्मूला में सवाल है, जैसे कि देख रहा है सिंपल सारी इंफॉर्मेशन देके फॉर्मूला उसने पूछ लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं भाई, क्या करें, दिक्कत ये है बच्चा यही सवाल पता है तुम में से जरूर बातें करते होंगे, सर काश ऐसे सवाल ना हमारे उसमें आ जाते, ठीक है, हमारे एग्जाम में आए तो फोड़ देता। अबे आते हैं, उठा के देख JEE Main का पेपर आए हैं, दिक्कत ये है साले वो भी नहीं करके आए हो तुम, ठीक है। फिर कहते हो और तो अगर आए ना तो फिर उसका मतलब ना, मतलब सबके लिए आए हैं तो Percentil इंक्रीज कर जाए, मतलब तुम, तुम्हारे पास ना हर चीज से बचने का एक बहाना होता है, मैंने नोटिस किया है, हर चीज से बचने का बहाना होता है, ठीक है। और भाई सिंपल है तो सबके लिए सिंपल है, अबे तो कौन से सारे लोग करके आए हैं, तो करके तो आ है भैया। 30 में से 18 सवाल तेरे को डेफिनेटली ऐसे मिल जाएंगे जो कि आसान मिलेंगे तुझे, इसी लेवल के मिलेंगे। 18 चौक 72, 70 मार्क्स लेके तो आ physics में तू, ठीक है। वही वाली बात है, 70 मार्क्स लेके नहीं आएगा लेकिन ज्ञान करेगा चांद, मतलब ज्ञान देगा चांद तक की, ठीक है, सूरज आसमान तक की बातें करवा लो तो उससे लंबी चौड़ी, ठीक है, लेकिन मार्क्स नहीं लेके आएगा, मार्क्स तो वही लेके आएगा 40 50 45 32 32 35 36, ठीक है। तो जो बेसिकली रियलिटी एक्सेप्ट करो, रियलिटी यही है कि JEE Main में बहुत इजीली आप 70 मार्क्स स्कोर कर सकते हो physics में, बहुत इजीली, ठीक है। बस दिक्कत यह है थोड़ा सा ज्ञानी कम बनो, ठीक है, पॉइंट्स पे फोकस करो, अपनी कैलकुलेशन इंप्रूव करो। सबसे अच्छी बात ये, तुम्हारी कैलकुलेशन सबसे खराब हो, तुम देख के लगता है तुम्हें ये तो कर लूंगा सवाल में, और जब करने जाते हो तो फिर नहीं होता है, ठीक है। और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम है JEE Main का पेपर उठा के देख लेना, मैं तो बोल रहा हूं जो भी पेपर आप लोग देख आए हो ना JEE Main का, ठीक है, वो आप उठा के देखो, आपको सच्चाई दिख जाएगी अगर देखना चाहो तो। नहीं देखना चाहते हो कोई तुमसे पूछेगा भी नहीं, ठीक है। है क्वेश्चन ट्राई करो फटाक से।
देख लिया सवाल, कितना चोमू सिंपल सवाल है। क्या कहना चाह रहा है? The distance between the first and the third bright fringe. अच्छा, अब ये तो होमवर्क ही देना चाहिए भाई। Third bright fringe, first bright fringe, ठीक है, फर्स्ट ब्राइट कब बनेगी, कहां बनेगी? सब बीटा डिस्टेंस दूरी पे बनेगी। तीसरी कहां पर बनेगी? थ्री बीटा पे बनेगी। तो दोनों के बीच का जो गैप हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? Two beta. Put the value, get answer. Next question. आ, इस सवाल का मुझे बहुत देर से इंतजार था, पता नहीं कहां खो गया था। ये क्वेश्चन बेटा अच्छा है, कुछ थोड़ा सा नया है। मैं यहीं पर हूं, स्क्रीन को पॉज करें, क्वेश्चन को ट्राई करें। ये ले जल्दी से, चलो। उसने बोला है कि यार जो, जो दो S1 S2 के बीच का गैप था ना, S1 S2 slit के बीच का गैप, वो हमने चेंज कर दिया। और कैसे चेंज कर दिया? हमने बोला भैया वो d बराबर हो जाएगा d naught plus A naught sine omega t, कुछ ऐसा टर्म उसने दे दिया है, ठीक है। तो इसका मतलब S1 S2 के बीच के गैप को चेंज कर दिया वक्त के हिसाब से। अब उसने पूछा है कि the difference between the largest fringes and the smallest fringes bit, मतलब जो बीटा आएगा ना बीटा, उसने पूछा भैया एक तो बीटा की मैक्सिमम वैल्यू आएगी कभी ना कभी और एक बीटा की मिनिमम वैल्यू आएगी, उनके बीच का गैप बता दो। क्यों आएगी? क्योंकि सब बीटा बराबर क्या होता है, लैम्डा डी बाई डी। अगर आप स्मॉल डी को चेंज करोगे तो बीटा चेंज होगा, तो बीटा चेंज होगा तो कभी तो मैक्सिमम होगा और कभी मिनिमम होगा। आप तो दोनों के बीच का डिफरेंस बता दो कितना होगा। क्लियर है? मैथ्स का सवाल है बेटा, जल्दी से स्क्रीन को पॉज करो, चाहो तो एक बार और ट्राई मार सकते हो, किसी को समझ में आ गया हो अभी तो। चलो सर देखो क्या सब बीटा मैक्सिमम, बीटा मैक्सिमम कब होगा? ये मैक्सिमम तब होगा जब डी मिनिमम होगा, और डी मिनिमम कितना होगा यहां से सर? जब ये मिनिमम होगा तो मैं यहां पे लिख सकता हूं beta maximum will be lambda D by D minimum and D minimum will be D naught minus A naught. ठीक, कब? जब साइन ओमेगा टी की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। ठीक, ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। माइनस बीटा मिनिमम, इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होगी सर? इसकी मिनिमम वैल्यू कब होगी? जब ये मैक्सिमम होगा। स्मॉल डी मैक्सिमम कब होगा? जब ये मैक्सिमम होगा, और ये मैक्सिमम कितना हो सकता है? प्लस वन। इसका मतलब lambda D by D naught plus A naught. खत्म भैया, मेरे, मेरे पार्ट का तो यही था, अब इसमें कुछ बचा ही नहीं। आजा कैलकुलेशन कर ले, लैम्डा डी कॉमन निकाल ले, एलसीएम ले ले, D naught square minus A naught square आ गया, ये आ जाएगा D naught plus A naught minus D naught minus A naught. ले बंधु खत्म सवाल। ए ऊपर कितना आएगा? डी नॉट डी नॉट गया, टू ए नॉट आएगा भैया ऊपर, टू ए नॉट। ये कह रहा है डी नॉट, ये गलत, ये गलत, ये गलत, बी ऑप्शन इज करेक्ट, हाँ बी ही करेक्ट है। ठीक है, थोड़ा सा नयापन था सवाल में, ठीक, इसको चाहो तो आप नोट कर लो सवाल को, नोट्स में भी नोट कर लीजिएगा। ओके नेक्स्ट, अगला question, unpolarised light beam is incident और अच्छा पोलराइजर पे सवाल नहीं आया बहुत देर से, चलो पोलराइजर का सवाल मिला, जल्दी से ट्राई मारो बेटा, जल्दी से फटाक से।
पढ़ लिया मैं, कुछ भी तो नहीं है, अनपोलराइज लाइट है, पोलराइजर गिराया है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट भी emerging from the analyser is measured as 100। ठीक है, यूनिट दे रखी है, यूनिट से बिल्कुल मत घबरा। अब क्या हुआ, अब एनालाइजर को सपोज, ठीक है, कितना डिग्री रोटेट कर दिया है, 30 डिग्री रोटेट कर दिया। उसने ऐसा बोला, if the analyser is rotated around the horizontal axis by 30 degree in clockwise direction, intensity emerging कितनी होगी। सिंपल फॉर्मूला बेस्ड सवाल, आई बराबर I naught cos square theta, खत्म सवाल। थीटा कितना हुआ है, root three by two, root three by two का स्क्वायर तीन बटे चार बराबर सेवेंटी, आंसर सेवेंटी। क्लियर है? नेक्स्ट लॉ ऑफ मॉलस पर भी सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। In YDSC source of light changes from orange to blue, lambda change कर दिया, खत्म, होमवर्क, रिपीटेड सवाल। नेक्स्ट उसने बोला था difference in the number of waves when yellow light propagates through air, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। And vacuum column of the same thickness one, thickness of the air is इतना दे रखा है। चलो भैया जल्दी से ट्राई मारो सवाल को, कुछ नया है सवाल में। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है, लैम्डा दे रखा है, देखा थोड़ा सा लैंग्वेज में नया सवाल है, देख ध्यान से समझ। उसने बोला the difference in the number of wave. अब बात है नंबर ऑफ वेव क्या होता है, ठीक ठीक है, अभी देखते हैं। When yellow light propagate through air, हवा में गई और वैक्यूम में गई और सेम थिकनेस गई, ठीक, इज वन। सपोज मैं ऐसा बोलूं कि यार कोई एक वेव है, ठीक, जो हवा में एक्स डिस्टेंस चली, ठीक, तो नंबर ऑफ वेव में क्या बोलूंगा सर, अगर मैं उसको, ये हवा के बारे में बात कर रहे हो, अगर लैम्डा ऑफ हवा से आप डिवाइड मार दोगे तो नंबर ऑफ वेव निकल के आ जाएगा, ठीक है। वेव लेंथ का मतलब क्या होता है, एक वेव की लेंथ ना, ठीक है। सपोज मैं ऐसा बोलूं कि यार किसी का लैम्डा ना 10 मीटर है सपोज, ठीक, तो 10 मीटर है और तो 100 मीटर डिस्टेंस में कितनी वेव आ जाएंगी, तो बोलेगा 10 आ जाएगी, तो नंबर ऑफ वेव तो 10 हो गया ना। वही गेम यहां पर है, टोटल डिस्टेंस बटे लैम्डा ऑफ हवा। और किसमें बोला भाई साहब उसने, पासेस होता हवा और वैक्यूम, तो वैक्यूम में अगर एक्स चलेगा तो उसमें नंबर ऑफ वेव कितने हो जाएगा, लैम्डा ऑफ वैक्यूम, उसका जो डिफरेंस है उसने दे दिया, बस हो गया खत्म। अब कहानी बची अभी, कैसे बची है सर, अभी हवा, लैम्डा और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का गेम उसने खेलना बाकी है, ठीक, तो कोई बात नहीं सर। सर ये हमको पता है लैम्डा का और म्यू का जो रिलेशन होता है, म्यू बराबर क्या होता है सर, म्यू बराबर होता है सर सी बाई we. अगर वेव एक जगह से, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो हमें पता है कि जो v होता है, v हो जाता है v by mu, जो स्पीड होती है वो उसकी म्यू टाइम्स हो जाती है, और जो लैम्डा हो जाता है वो लैम्डा भी लैम्डा बाई म्यू टाइम्स हो जाता है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी क्या रहती है, सेम रहती है, ठीक। तो इसका मतलब मैं यहां पे लिख सकता हूं, ध्यान से देखना, x बटे लैम्डा ऑफ हवा आप लिख सकते हो लैम्डा ऑफ वैक्यूम बटे म्यू ऑफ हवा माइनस x बटे lambda of vacuum that is equal to 1। आओ कैलकुलेशन कर लेते हैं, क्या बोला है। हाँ, वेवलेंथ ऑफ लाइट उसने दे देखी लैम्डा, म्यू चला जाएगा ऊपर, एक्स कॉमन निकल के बाहर आ जाएगा, तो x इसमें कॉमन निकल गया, ठीक है, x बाई लैम्डा कॉमन निकल गया इनफैक्ट, और ये आ गया mu minus one equal to one, ठीक है। अगर मैं यहां से सॉल्व करूं x की वैल्यू, तो x बराबर क्या निकल के आ जाएगा, x इक्वल टू, ठीक है, ये उधर चला जाएगा, lambda upon mu minus one. आजा भैया वैल्यू पुट कर दे, लैम्डा कितना है 6000 एंगस्ट्रॉम बटे म्यू कितना है ये, इसमें से एक घटाएगा तो ये आ जाएगा थ्री इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर। देख भाई तीन जीरो ये, चार जीरो ये, सात जीरो हो गए, ठीक है, तो ये आ जाएगा two into ten to minus three. भैया टू एम एम जा रहा है आंसर हमारा। आंसर किसमें पूछा उसने, एम एम में ही पूछा है, टू एम एम इज करेक्ट, ठीक। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, उसने बोला ठीक है ट्राई कर लो, स्क्रीन पॉज करो, ट्राई कर लो बेटा, ठीक। A white light is pass through the double slit and interference is observe on screen डेढ़ metre away, separation between the slit is इतना, भैया सब कुछ दे दिया। First violet and red fringes are formed, ठीक है, एट इतने एंड इतने mm from the central bright fringe, difference in the wavelength. अब भैया सिंपल फॉर्मूला में सवाल है, ये रहा आपका होमवर्क, क्लियर है। उसने केवल कुछ नहीं खेला रेड के लिए और वॉयलेट के लिए, उसने पहले बीटा दे दिया, बीटा का फॉर्मूला लगाना, लैम्डा निकल के आ जाएगा वहां से। नेक्स्ट अगला question, two light wave from the coherent source have the same intensity, ठीक है, ओके, और मिनिमा पे जो इंटेंसिटी है वो जीरो होगी, हाँ भैया पता है, ये कैसे गा रहा है। What will be the intensity of the light at maxima, अबे भैया फोर आई नोट सबको रटा हुआ होता है, मजाक चल रहा है क्या, ऐसे क्वेश्चन भी कभी कभी आ जाते हैं, ठीक है। <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, fringe width of 6 mm was produced for two slits separated by 1 mm apart, ठीक है भैया, स्मॉल टी की वैल्यू दे दी, स्क्रीन इज प्लेस्ड 10 मीटर अवे, ठीक है, the wavelength of light used is x nanometre, कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू ऑफ एक्स मेरे हिसाब से बड़ा ही सिंपल सवाल है, ध्यान से इसे चाहो तो, अ, सवाल में मुझे लगता नहीं कुछ देना चाहिए क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन उसने दे दिया। ये रहा आपका होमवर्क, फ्रिंज विड्थ उसने दे दिया है, ठीक है, बीटा की वैल्यू दे दी है, कैपिटल डी दे दिया, स्मॉल डी दे दिया, कैलकुलेट करो, सॉल्व करो, आंसर निकल जाओ। Next question, in YDSE experiment slit are separated by 0.3 mm, 0.3, ठीक है भाई साहब, एस, स्मॉल डी की वैल्यू दे दी है और कैपिटल डी भी उसने दे दिया है। Distance between the fourth bright fringe on the both side of the central bright is इतना, अच्छा the distance between fourth bright fringes on the both side, तो देखो सेंट्रल ब्राइट होगा, प-, ऊपर की जो चौथी ब्राइट होगी वो 4 बीटा पे बनेगी और नीचे जो चौथी बनेगी वो भी 4 बीटा पे बनेगी, तो दोनों के बीच का जो गैप होगा वो हो जाएगा 8 बीटा। 8 बीटा बराबर 2.4, दैट मींस बीटा बराबर 0.3 सेंटीमीटर। बीटा तेरे को गिवन कर दिया है, लैम्डा निकल के आ जाएगा, लैम्डा निकल के आया तो भैया फ्रीक्वेंसी निकल के आ जाएगी। This is your homework. Next question, width of one of the slit in the YDSE is 3 times to the other slit. ऐसा सवाल तो अभी देखा था यार। If the amplitude of the light.
Coming from a slit is proportional to the slit width. अभी होमवर्क दिया था हम लोगों ने, होमवर्क जैसे कि तू देख रहा है, जो क्वेश्चन वहां पे थोड़ी देर पहले देखा था हम लोगों ने, सेम क्वेश्चन तुझे यहां पे देखने के लिए मिला है और रिपीट हुआ है ये सवाल, ठीक है। जरूर कर लेना बेटा, इस क्वेश्चन को जरूर ट्राई कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसने बोला है, नहीं, उसने बोला है the YDSE experiment fringe width is 12 mm, ठीक है भैया। इफ द एंटायर अरेंजमेंट को जो है पानी में डुबो दिया, ठीक है, और एंटायर और कितना भैया four by three, then fringe width will become. कितना सिंपल सवाल है, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। देख, जब भी कभी आप जो है पूरे वाईडीएससी सिस्टम को पानी में डुबो दोगे, ठीक है, तो जो लैम्डा होता है ना, लैम्डा, लैम्डा तुम्हारा बन जाता है लैम्डा बाई म्यू। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था, ठीक है, ये तुम्हें याद रखना है, ठीक। तो जो बीटा होगा ना, बीटा बन जाएगा भाई साहब बीटा बाई म्यू, सीधी सी बात है। तभी तो बीटा कम हो गया, बीटा कम होगा तभी तो नंबर ऑफ जो फ्रिंजेस तो बढ़ जाएंगे, तभी तो सिकुड़न हो जाती है। अगर पानी में डुबो देते हो तो वाईडीएससी पैटर्न जो फैला फैला था अब थोड़ा सा क्या हो जाता है, वो सिकुड़ जाता है। तो अगर मैं यहां पर पूछूंगा तो beta by mu, beta by mu कितना होगा भाई, बारह बटे चार बटे तीन बराबर चार तिया बारह बराबर नौ। अब जो फ्रिंज विड्थ हो जाएगी भाई साहब वो कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी, बी ऑप्शन। कितना सिंपल सवाल है, हर क्लास नोट्स में कराया जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। ऐसे सवाल मिलेंगे भाई, ठीक है, आते ही है JEE Main से, इससे ज्यादा क्या आता है, ठीक है, या फिर को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड मैथमेटिक्स कर देगा, बस यही होता है। Two beam of light having the intensity I and four I interfere to produce the fringe pattern on the screen, ठीक है। The phase difference between the two beam is pi by two and pi by three at point A and B. The difference between the resultant intensity, ले भाई साहब अगेन फॉर्मूला बेस्ड सवाल, दिस इज योर होमवर्क, ठीक है। इंटेंसिटी आई वन दे दिया है, आई टू दे दिया है, आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है कि आई नेट बराबर होता है I one plus I two plus two I one I two का under root into cos phi, खत्म सवाल, ठीक। Next, where phi is the phase difference, एक जगह पर कितना दे दिया है उसने पाई बाई टू, एक जगह पर कितना पाई बाई थ्री, एक बार रख देना नाइनटी, एक बार रख देना सिक्सटी, खत्म सवाल, ठीक है। Next, two coherent source of light interference, ठीक है, इंटेंसिटी रेशियो जो दे रखा है वन इज टू फोर दे रखा है, मतलब एक की इंटेंसिटी अगर मैं बोलूं आई नॉट है तो दूसरे की इंटेंसिटी भैया फोर है। ऐसे तो पता ना इतने सवाल देखने के लिए मिले हैं ना, मैं क्या ही बताऊं। In this interference pattern value of I max upon I minimum अगर उसके <laughs> बराबर है तो अल्फा बाई बीटा निकालो भाई, इसको सॉल्व करो जल्दी से, मैं यहीं पर हूं, <coughs> जल्दी से इसको सॉल्व करो। चलो आओ देखते हैं सर। देखो सबसे पहले तो आई मैक्स अंडर रूट इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, ठीक है, तो ये हो जाएगा एक प्लस दो तीन, मतलब नाइन आई नॉट। और अगर मैं आई मिनिमम पूछूँगा, दोनों को घटाओगे ये दो बार आ जाएगा आई नॉट। अगर मैं ये वाली वैल्यू आपसे जानना चाहूँ तो I max कितना है, नौ प्लस आई मिनिमम कितना है, एक बटे नौ माइनस एक, दस बटे आठ, ठीक है। अब वो तो कुछ और ही कहना चाह रहा है भैया, वो तो कह रहा है इस फॉर्म में लेके आओ इसको, ठीक है। तो भैया पूरा मैं तो समझ रहा है, पूरा मजे ले रहा है सवाल वाला भी, ठीक है, कोई बात नहीं। दस, अब इसमें ये नहीं बोला alpha beta are the nearest integer, ठीक है, नहीं बोला उसने, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से आ, इसको कर देते हैं पांच बटे चार, फटाफटी कर दे, ठीक है। और इसको तू लिख दे दो गुणा दो प्लस एक बटे एक प्लस तीन। देखिए भैया यही चल रहा है भैया, दो दूनी चार है, क्या सीख रहे हैं भाई सवाल में हम लोग, ठीक है, कोई बात नहीं। ये था अल्फा, ये था अल्फा, अल्फा बराबर आ गया दो, बीटा बराबर मिल गया वन। ले भाई अल्फा बाई बीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से two is to one two, B option. मजाक चल रहा है, ठीक है, कुछ नहीं मिला ना उस, देख ये, ये सही बात बता रहा हूँ, I naught four nine naught पे कम से कम बीस सवाल मैं देख चुका हूँ पिछले दस पंद्रह सालों में, jee main जेई एडवांस को मिला के तो देखिएगा ना, भर भर के आते हैं, भर भर के आते हैं सवाल, ठीक है। अब कुछ नहीं मिला तो उसने यहाँ पे जबरदस्ती की कक्षा आठ की मैथमेटिक्स उसने ऐड कर दी, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। In YDSE experiment, laser light of 560 nanometer produce an interference pattern with consecutive bright fringes, separation of 7.22 mm। ठीक है, ओके, इसका मतलब बीटा दे दिया है। Now another light is used to produce an interference pattern with consecutive bright fringes, separation of इतना wavelength of the second light. ले भैया, ठीक है, लैंग्वेज को तोड़, जल्दी से ट्राई कर सवाल एकदम। हाँ, वो कहना चाह रहा है अगर लैम्डा ये इस्तेमाल किया तो बीटा ये मिला, ठीक है, और अगर लैम्डा बता दो कितना इस्तेमाल करें कि बीटा ये मिले। सब बीटा बराबर लैम्डा डी बाई डी, इसका मतलब beta two by beta one बराबर lambda two by lambda one, beta two, beta two कितना भाई साहब 8.1 बटे बीटा वन कितना था 7.22, that is equal to lambda two आपसे पूछा जा रहा है और लैम्डा वन आपसे पूछा दिया रखा है उसने 560 नैनोमीटर। सवाल इसके बाद भी आसान नहीं होगा, कैलकुलेशन में खूब परेशान करेगा ये। तो लैम्डा टू जो आएगा ना, lambda two will be equal to 81 गुणा 560 बटे 722 दशमलव बटा एक जीरो और बढ़ा, ये होगा तेरा आंसर। ठीक है, होमवर्क है, इसके बाद आप लोग कर लीजिएगा कैलकुलेशन वाला पार्ट। ठीक है, नेक्स्ट ये रहा, unpolarized light beam of intensity 2 I naught is passes through a polaroid P। ठीक है, पोलराइड पी से पास करो, इंटेंसिटी आती हो जाएगी। आप क्वेश्चन ट्राई कर लो, एक काम करो, स्क्रीन पॉज करो, हाँ ठीक ठीक। अब क्या हुआ, एंड ठीक है, and then throw another polaroid cube which is oriented in such a way that it is passing axis makes an angle 30 degree relative to that of P। मतलब वो ये कहना चाह रहा था, यहां पर है पोलराइड P1, यहां इंटेंसिटी सपोज टू आई नॉट थी, तो भैया जाहिर सी बात है जो पहला पोलराइड पास करेगा तो इंटेंसिटी रह जाएगी आधी। कितनी रह जाएगी भाई साहब? आधी, ठीक है। अब क्या किया, यहां पे दूसरा पोलराइड है P2, और कितने एंगल पर है भाई साहब? 30 डिग्री पर है। तो शायद वो उससे कहना चाह रहा है कि बता दो यहां पर इंटेंसिटी कितनी होगी। तो यहां पर इंटेंसिटी का फॉर्मूला तो बेटा ये याद करते थे I naught by two cos square theta, मगर ये आई नॉट बाई टू जो होता था ना, ये आई नॉट बाई टू होता था इस पे गिरने वाली इंटेंसिटी जो कि कितनी है आई नॉट, इसका मतलब ये आई नॉट बाई टू नहीं लिखेंगे, यहाँ पे आई नॉट लिखेंगे, याद रखना गलती हो जाती है छोटी छोटी, ठीक। बस वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पर, ये हो जाएगा I naught into cos square theta, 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 theta कितना 30 डिग्री। कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है root three by two, root three by two का स्क्वायर तीन बटे चार, सी ऑप्शन। क्लियर है? ओके चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा। टू लाइट बीम इंटेंसिटी, ठीक है, I one and ninety one, नहीं नाइनटी वन नहीं होगा भाई, ये नाइन आई होगा, हाँ ठीक है। Interfere to produce a fringe pattern on the screen, phase difference between the beam is pi by two at point P, pi at Q, difference between resultant intensity. या सेम सवाल है जैसे कि तू नोटिस किया थोड़ी देर पहले, अभी हम लोगों ने क्वेश्चन किया था, बस वहां पर आई नॉट और फोर आई नॉट था और अब आई नॉट और नाइन आई नॉट है, ठीक है। बहुत ही मतलब मैं क्या बोलूं मैं इस सवाल को, मतलब बिना पेन चलाए भी कर सकते हो। चलो आओ ट्राई मारते हैं बिना पेन चलाए, ठीक है। पाई बाई टू पे चेक करते हैं, पाई बाई टू पे स्टार्ट करें। आई बराबर I one plus I two plus root I one I two cos phi, ठीक है। पाई बाई टू रखेगा, कॉस वाला टर्म बन जाएगा जीरो। तो पाई बाई टू पर इंटेंसिटी आपको देखने के लिए मिलेगी कितनी, I one plus I two मतलब दस, एक और नौ कितना होगा दस, हटाओ उसको। अब उसने बोला पाई, पाई का मतलब डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का, अ, में, अ, इंटेंसिटी क्या आती है, under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। तो अगर मैं तू देखेगा वन और इसका रूट नाइन, तीन, एक में से तीन गया दो का स्क्वायर चार, इसका मतलब अब इंटेंसिटी आएगी चार। पहले इंटेंसिटी कितनी आई थी दस, दस में से चार गया छह, B option is correct, six I खत्म सवाल, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, किसी को समझ में नहीं आया हो बेटा फॉर्मूला लगा के चेक कर लेना। Next question, interference pattern is observe in two coherent source of inter, देख फिर से सेम सवाल, इसको मैं बोलूंगा बेशरम सवाल। अब ये भी आया था ना, देख फोर इस टू वन अभी थोड़ी देर पहले करा था, हम लोग अल्फा बीटा का खेल खेला था, Next question, YDSE experiment, the two slit are 0.6 mm distance apart. ठीक है, YDSE experiment है, ठीक है, दे दिया उसने, ठीक है, एस स्मॉल टी की उसने वैल्यू दे दी। Interface pattern is observe on the screen at a distance of 80 centimetre from the slit, ठीक है, 80 सेंटीमीटर दूर कर दिया। First dark fringe is observe on the screen directly opposite to one of the slit. बहुत अच्छा सवाल है, ठीक, अच्छा उतना भी नहीं है लेकिन हाँ कुछ नया है। उसने बोला कि भैया देखो, स्क्रीन को पॉज करो, ट्राई करो, मैं ही हूं। चलो सर, ये है S1 और ये है S2, ठीक है। उसने बोला है, क्या बोला है, the first dark fringe is observe on the screen directly opposite to one of the slit. इसका मतलब इसके सामने ना यहां पे डार्क ऑब्जर्व हुआ है, ठीक है, पहला डार्क, मतलब ये जो डिस्टेंस है ना मेरे भाई, ये डिस्टेंस बीटा बाई टू है, ठीक। और ये कितना था एस, तो ये कितना होगा, सॉरी ये इसको हम क्या बोलते हैं डी, तो ये कितना होगा डी बाई टू। इसका मतलब डी बाई टू बराबर बीटा बाई टू, डी बराबर बीटा और बीटा बराबर क्या होता है लैम्डा डी बाई डी। पूछा क्या उसने, द वेवलेंथ. चलो आ जाओ सॉल्व कर लेते हैं। लैम्डा बराबर हो जाएगा D square by capital T. D check करो, डी point six into ten to के माइनस थ्री का होल स्क्वायर बटे कैपिटल टी कितना है अस्सी इंटू टेन टू के पावर माइनस टू, ठीक है। आओ कैलकुलेट कर लेते हैं। ये आ जाएगा छह छंग छत्तीस, टेन टू की power minus four minus eight बटे ये कितना हो जाएगा भैया, सही जा रहे हैं ना अपन लोग, हाँ सही जा रहे हैं, और ये हो गया अस्सी, खत्म, मतलब पॉइंट एट कहते हैं ना, अच्छा ठीक है ऊपर ले जा, प्लस टू। किसके फॉर्म में आंसर पूछा है, नैनोमीटर के फॉर्म में आंसर पूछा है। अब नैनोमीटर बनाओ इसको, ठीक है भैया, ये कितना हो टेन टू माइनस सिक्स हो गया है, माइनस सिक्स हो गया, मुझे नो बनाना है, तो नो बनाने का तरीका क्या है, हजार से मल्टीप्लाई कर, हजार से डिवाइड कर, हजार से अगर तू मल्टीप्लाई करेगा तो ये हो जाएगा छत्तीस हजार बटे अस्सी नैनोमीटर। ये है तेरा आंसर जो भी सॉल्व करके आए। आओ कैलकुलेट कर लेते हैं, कहीं तुझे लगे सर ने हवा हवा में कर दिया, सॉल्व तो किया नहीं। जीरो जीरो गया, ठीक है, आठ से मार, आठ चौक बत्तीस बचा चार, आठ पंजे चालीस, चार सौ पचास नैनोमीटर करेक्ट आंसर है, ठीक है। <coughs> चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसमें यह भी पूछ सकता है, अभी अब इतनी इंफॉर्मेशन के बाद, वो तो सिंपल सा सवाल था, लैम्डा पूछ लिया, मजेदार सवाल तो तब होता जब वो तुझसे कहता बता सातवां ब्राइट बताते कहां बनेगा, ठीक है, तो फिर तुझे पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ती है कि सातवां ब्राइट कि भैया seven lambda D by D पे जाके बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, YDSE experiment is performed using monochromatic light of wavelength lambda. अच्छा, ग्लास प्लेट स्लैब रख दिया है, okay, of thickness x into lambda, ठीक है, उसकी कुछ थिकनेस दे दी है, is introduced in the path of one of the interfering beam, intensity at the position where the central maxima पहले था वो नहीं बदला। कितना बढ़िया सवाल है। ए स्क्रीन को पॉज कर, सवाल ट्राई कर फटाक से, अच्छा सवाल है, कोई जल्दबाजी नहीं। हो गया, ठीक। देख ध्यान से सुन, बेसिकली कहानी ये है, बस ऐसी just for your revision, S one S two, आपने किसी पी पॉइंट पर सपोज इंटरफेरेंस पैटर्न ऑब्जर्व किया, ठीक, तो आप बोलोगे सर एस वन से पल्स जाएगी ये और एस टू से पल्स जाएगी ये, ठीक है। इन that case अगर मैं यहां पर डेल्टा एक्स आपसे पूछूं, आप लिखोगे S two P minus S one P, जो कि मैथमेटिकली कैलकुलेट करके निकल के आता है Y D by capital D, ठीक है, ठीक है सर। अब सपोज मैं अगर ऐसा बोलूं कि यार मैंने यहां पे ना एक स्लैब लगा दिया बीच में, ठीक है, तो ये जब कैलकुलेट फिर अपन करते हैं यहां पर प्रॉपर तरीके से, मैं उसका सीधा डायरेक्ट रिजल्ट लिख रहा हूं आपको, ठीक, क्या कि अगर आपने टी थिकनेस का स्लैब यहां पे लगाया, अगर आपने ऊपर लगाया स्लैब, ठीक, तो यहां पर डेल्टा एक्स जाता था, पहले कितना था sir D Y by capital D, अब आएगा minus mu minus one into D, ठीक। अगर आप नीचे लगाते तो यहां प्लस आता, और अगर आप दोनों लगाते तो ऊपर वाले के हिसाब से माइनस और नीचे वाले के हिसाब से आप यहां पे क्या लगा देते, प्लस लगा देते। अब यहां पे जैसे क्वेश्चंस बनता है, सपोज आप डेल्टा एक्स लिखना सीख गए, अब तो तुम्हें सब कुछ आ गया, सब कुछ आ गया मतलब आपसे पूछा जाता ना कि भैया y बराबर पांच पे बता दे, y बराबर पांच मिलीमीटर पे या पांच सेंटीमीटर पे इंटेंसिटी कितनी होगी, चुपचाप y की वैल्यू पांच का पुट करोगे, सारी इंफॉर्मेशन पता है, डेल्टा एक्स निकल के आ जाएगा। डेल्टा एक्स निकल के आ गया तो इसका मतलब आप सीधी बात बोलोगे यहाँ पर कि सर जैसे ही आप वैल्यू पुट करोगे पाथ डिफरेंस आ गया, पाथ डिफरेंस आ गया, फेज डिफरेंस आ गया, और फेज डिफरेंस निकल के आ गया तो इंटेंसिटी निकल के आ गई। बात समझ मारी। अगला प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, भैया ये बता दे कि सेंट्रल मैक्सिमा कहां गया, तो सेंट्रल मैक्सिमा कौन सी जगह होती है? सेंट्रल मैक्सिमा वो जगह होती है जहां पर डेल्टा एक्स जीरो होता था। जैसे डेल्टा एक्स तो जीरो पुट करेगा तो इसका मतलब ये टर्म जैसे जीरो के बराबर पुट करेगा, y will equal to mu minus one into T capital T by small d। ये y की वो लोकेशन आ गई जहां पर डेल्टा एक्स जीरो है, मतलब सेंट्रल मैक्सिमा। क्योंकि y पॉजिटिव आया तो इसका मतलब सेंट्रल मैक्सिमा किधर खिसक गया, ऊपर खिसक गया। इसलिए हम याद भी रखते हैं, तो ऊपर स्लैब लगाओगे तो सेंट्रल मैक्सिमा ऊपर खिसक जाएगा, नीचे स्लैब लगाओगे सेंट्रल मैक्सिमा नीचे खिसक जाएगा। ठीक, ठीक है। अब, अब इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन वाले ने क्या पूछा है, उसने बोला है, ठीक है, उसने बोला क्या बोला क्या बोला, intensity at the position where the central maxima पहले था, मतलब सेंट्रल मैक्सिमा पहले कहां पे था, इस जगह पे था, तो y बराबर जीरो पे जो इंटेंसिटी थी वो अनचेंज रही, ठीक, मतलब सब y बराबर जीरो अगर मैं वैल्यू पुट कर देता हूं तो उस जगह पे जो डेल्टा x निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, तेरा n लैम्डा ही आएगा, तेरे को मैक्सिमा ही देखने के लिए वहां पे मिलेगा।
क्लियर है, खत्म कहानी। अब चुपचाप यहां पे वैल्यू पुट कर दे। अच्छा इससे माइनस से घबराना मत, ये मत समझना सर वाई वैल्यू जीरो पुट करो तो डेल्टा एक्स तो निगेटिव आ गया। अगर तू ऐसे बोलेगा तो मैं स्लैब को यहां पुट कर दूं, यहां लगा दूंगा, ये ले खत्म। मैं कह दूंगा अब बोल, ले अब बोल, ठीक है, वो स्टेटमेंट निकल के आ जाएगा। तो कुल मिला के हम यहां पे लिखेंगे क्या कि सर जो डेल्टा एक्स था, delta x equal to N lambda, ठीक, वो किसके बराबर हो जाएगा, mu minus one into T के। पूछा क्या उसने, value of the X, thickness पूछी है उसने, ठीक है, टी पूछा है, तो टी किसके बराबर हो जाएगा, टी बराबर N lambda upon mu minus one. भैया वैल्यू पुट करनी पड़ेगी वरना फील ना आएगी सवाल की। एन की वैल्यू पता नहीं, अलग अलग वैल्यूज निकल के आएंगी। लैम्डा, लैम्डा कितना है, लैम्डा बिना गिवन का ऐसा कैसे काम चलेगा भाई। अच्छा लैम्डा के टर्म में आंसर निकालना, ठीक है, एन लैम्डा, म्यू तो दो, हाँ म्यू है ना 1.5, 1.5 में से गया 0.5 बराबर ऊपर ले जा, टी बराबर टू एन लैम्डा, ठीक। तो टी की क्या क्या वैल्यूज जा सकती है, एन की वैल्यू यहां पर इंटीजर रखना है, 1 रखोगे तो 2 लैम्डा, 2 रखोगे तो 4 लैम्डा, 3 रखोगे तो 6 लैम्डा, ऐसी अलग अलग वैल्यूज यहाँ पे थिकनेस की आ जाएगी। आपसे पूछा जा रहा है कि वैल्यू ऑफ एक्स बता दो क्या होगा, तो भैया ये बेसिकली एक्स इंटू लैम्डा, ठीक है, तो मुझे एक्स की क्या वैल्यू निकल कर आ रही है, या तो 2 4 6, इसका मतलब आंसर will be Bombay. Clear है, ठीक। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा। In Young's double slit experiment angular width, ठीक है, ऑफ द फ्रिंज इज इतना, on a screen place at a 2 metre away from a particular wavelength इतना, ठीक है। एंगुलर विड्थ बता दो अगर पूरे सिस्टम को पानी में डुबो दिया तो। पानी में डुबोने वाला एक नेक्स्ट क्वेश्चन और तुझे यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा है, ये है तेरा होमवर्क, मैं हिंट दे रहा हूं, एंगुलर विड्थ का फॉर्मूला निकालना, ठीक है, जो भी वहां पे आता था। पानी में डुबो दिया, पानी में डुबो दिया मतलब जो लैम्डा है, लैम्डा को आपने लैम्डा बाई म्यू टाइम्स कर दिया है, फिर वहां से आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल ये रहा। Using the YDSC experiment, monochromatic light of wavelength 5000 angstrom, ठीक है, ओके, प्रोड्यूस फ्रिंजेस, ठीक है, और विड्थ इतना, in another monochromatic light of wavelength 6000 is use, separation between slit is double. मतलब क्या गेम चला, न्यू फ्रिंज विड्थ, मतलब वो तुझसे बीटा के साथ गेम खेलना चाह रहा है। इसकी स्क्रीन को पॉज करो, ट्राई करो, मैं यहीं पर हूं, जल्दी से। हम्म, ठीक है सर, उसने बीटा पूछ लिया, बीटा होता क्या है सर? बीटा तो होता था lambda D by small D, ठीक है, ये बीटा होता था। अब उसने बोला है कि सबसे पहले वेवलेंथ इतनी थी और फ्रिंज विड्थ इतनी थी, अब वेवलेंथ इतनी कर दी है, ठीक है भाई साहब। तो सबसे पहले केस नंबर 1, आराम से वैल्यूज पुट करो, जल्दबाजी कोई जरूरत नहीं है। बीटा कितना मिला सबसे पहले, पॉइंट पांच एम एम, मतलब पांच इंटू टेन टू की power minus four equal to lambda कितना था, 5000, into ten to power minus ten D by small D, ठीक है। नेक्स्ट, अब उसने क्या बोला है, उसने बोला है कि भाई साहब another monochromatic light of wavelength 6000 angstrom is use, ठीक है। सेपरेशन, अब बीटा नया तुझसे पूछा है तो सीधा लिखो ना बीटा न्यू बराबर लैम्डा न्यू 6000 into capital D. Capital D में कुछ चेंज किया है क्या? The separation between slit is double, ठीक है, कैपिटल डी तो सेम ही है, और जो स्लिट के सेपरेशन है अब डी की बजाय कितनी कर दी है, टू डी कर दी है, बस हो गया सवाल। आ जाओ सॉल्व कर लो इसको, कितना आएगा डी बाई डी की वैल्यू भैया यहां से निकाल ले, यहां से इस जगह से, ठीक है। D by D equal to कितना आएगा भाई साहब, अरे मन नहीं कर रहा कैलकुलेशन करने का, ठीक है चला जा, देख पांच से पांच कैंसिल आउट हो गया, ये इधर आ गया, ठीक है, दस में चार गया छः और तीन, ये तीन आया तीन, सही जा रहा है ना, टेन टू की पावर थ्री, तो answer will be six thousand into ten to की पावर माइनस टेन इंटू टेन टू की पावर थ्री बटे दो। देख तीन और तीन छह, तो ये आ जाएगा थ्री इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है भाई? दिल्ली ऑप्शन मैच कर रहा है। क्लियर है? जैसे कि आप लोगों ने देखा पूरे अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हमने लिए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन कहाँ से निकल के आ रहे हैं, रिपीटेडली बीटा से निकल के आ रहे हैं, ठीक है, और जो है आ, क्या बोलते हैं उसको, आ, बार बार लैम्डा चेंज करके फ्रिंज विड्थ के हिसाब के क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं, intensity, I maximum, I minimum, इस टाइप के सवाल बार बार रिपीटेडली पूछे जा रहे हैं। मैंने वही सवाल लिए जो एग्जामिनेशन में आए हुए हैं। तुम में से अगर कोई हीरो बनना हो कि भाई साहब ये तो सिंपल सवाल है, तो भैया तू एक काम कर, तू जा जेईई एडवांस में जितने क्वेश्चन आए हुए हैं वो आप अप्लाई करो, फिर उसको आप ट्राई करो अच्छे से, एक एक सवाल में अच्छा खासा टाइम दो, आपको बहुत कुछ वहां पे सीखने के लिए मिलेगा। क्लियर है? वो भी करेंगे जब जेईई एडवांस की आ, हम लोग कभी रिवीजन करेंगे तो वहां पर जो जेईई एडवांस के क्वेश्चन जिस लेवल के आते हैं बेटा उस लेवल की प्रैक्टिस करेंगे। अभी आप सब लोग अपनी अपनी एक बढ़िया सी परसेंटाइल में अपनी सीट को रिजर्व करो, आपके लिए वही सही डिसीजन रहेगा कि जल्दी से जल्दी सब लोग 99 प्लस बेस्ट परसेंटाइल जो लेके आ सकते हो, पहले वहां जाओ। एक physics का देख यही मतलब होता है, अक्सर मैंने देखा है बच्चे क्या करते हैं कि या तो बहुत ही हाई फाई सवाल में टंगे रहते हैं और नीचे के सारी चीजें निपटा देते हैं, ठीक है, और अल्टीमेटली रिजल्ट मार्क्स वही आते हैं, 40 नंबर, 50 नंबर, 60 नंबर, परसेंटाइल वहीं अटक जाती है, 80 परसेंटाइल, 85 परसेंटाइल, ठीक। या फिर जब जेईई एडवांस के लिए पढ़ने जाते हैं तो उनका बेसिक ही बिल्कुल खत्म होता है, ठीक। अक्सर मैंने ये चीज देखी है। तो बेटा जैसा एग्जामिनेशन है वैसी प्रिपरेशन करो आप। अगर आप jee mains के लिए जा रहे हो तो फिर jee mains के लिए jee mains ओरिएंटेड के लिए हिसाब से पढ़ो। मतलब एक मिनट में आपको सवाल पढ़ना भी है, लैंग्वेज भी क्रैक करनी है, ठीक है, आपको कौन सा कंसेप्ट अप्लाई होना है वो भी क्रैक करना है, आपको कैलकुलेशन भी करनी है। हो सकता है कैलकुलेशन अच्छी आ जाए, हो सकता है कैलकुलेशन खराब हो जाए, वो हम लोग देख ही रहे हैं तो पिछले सेशन में कैलकुलेशन खराब भी आ जाती है, ठीक। प्रॉपर वैल्यू पुट करने के बाद फाइनल आंसर टिक करना है, और इसके लिए आपके पास है मात्र 3 मिनट एट मैक्स, ठीक। 3 मिनट के अंदर आपको ये काम करना है, क्योंकि जो हमारा मैथमेटिक्स का पेपर होता है, आइडियली अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हो तो मैथमेटिक्स का पेपर कम से कम सवा घंटा तो खाता ही खाता है। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब physics और केमिस्ट्री को आपको हर हाल में पौने दो घंटे से करके निकल जाना है। तो बेसिकली जो बच्चा इस स्ट्रेटेजी पे चलता है और इस स्ट्रेटेजी में सक्सेस होता है वही अच्छी Percentil वहां पर अच्छे से स्कोर कर लेता है। वरना दिक्कत यही होती है कि बच्चा physics में अच्छा कर लिया, केमिस्ट्री में अच्छा कर लिया, मैथ्स में कह रहा भैया चार सवाल हुए मुझसे बस खत्म, ठीक। तो फिर ये प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती है। तो JEE Main जब आपसे खुद ये बात चाहता है कि भैया तीन मिनट के अंदर आप सवाल पढ़ भी लो, लैंग्वेज भी करेक्ट कर लो, कंसेप्ट भी अप्लाई कर लो, वैल्यू भी पुट कर दो, और अगर हमने खराब सी कैलकुलेशन दी तो आप वो खराब सी कैलकुलेशन भी करो पूरा, और टिल the last में जो आंसर टिक भी कर लो, ठीक। और ये सारा काम आप तीन मिनट के अंदर करो। तो अगर आप JEE Main खुद आपसे कह रहे हैं कि इस टाइप के क्वेश्चंस मैं आपको दूंगा, आप इसी को, इसी तरह के क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप करो, तो आपको इसी की ही प्रैक्टिस करनी है, ना कि वो लंबे लंबे चौड़े जेईई एडवांस के छह छह पैराग्राफ तू वहां पे सॉल्व करने बैठ जाए, ऐसे सवाल देख देख रहा है कि अच्छा सवाल पढ़ लिया, समझ में नहीं आ रहा कैसे करे, अच्छा चलो ऐसे ट्राई करके देखते हैं, शायद ऐसे ट्राई करके देखे तो आंसर आ जाएगा, ठीक। फिर आपने वहां पे पांच मिनट छह मिनट वेस्ट किया, फिर आंसर नहीं आया, फिर दोबारा ट्राई किया, फिर कुछ नया सीखा, ठीक है, और फिर अल्टीमेटली समझ में आया अच्छा ये सवाल तो ऐसा होगा, और पंद्रह बीस मिनट के बाद तेरी समझ में आया अच्छा चलो इस ऐसे क्वेश्चन को ऐसे करते हैं। ये चीज JEE Main में नहीं चलेगी, ठीक है। JEE Main में चाहिए सवाल देखा तुरंत दिमाग चालू, पेन चलना चालू, आंसर निकालो, टिक करो, आगे बढ़ो, और जल्दी से जल्दी मैथमेटिक्स में पहुंचो, क्योंकि वहां सवा घंटे का पेपर आपका वेट कर रहा है। क्लियर है? I think मुझे लग रहा है शायद इतने ही क्वेश्चन है, एक सवाल और है, ठीक है। ये रहा आपका होमवर्क, मैं इसको आपको होमवर्क दे देता हूं मैं, ठीक है। क्या इस सवाल में देख ले, in YDSC monochromatic light fringe are obtained on the screen placed some distance from the plane of the slit. If the screen is moved by इतना towards the slit, ठीक है, the change in the fringe width is इतना, the distance between the slit is 1 mm, okay, the wavelength of the light will be. ये भी बेटा बहुत अच्छा सवाल है, मेरा होमवर्क देने का मन नहीं है, ये तो होमवर्क नहीं दूंगा भाई मैं। एक काम करो, सवाल ट्राई करो, उसको करीब लेके आए हैं, ट्राई मार जल्दी फटाक से, अच्छा सवाल है, आया हुआ सवाल है, जल्दी ट्राई मार, कर लिया ट्राई? हाँ चला देख लेते हैं क्या कहना चाह रहा है वो। वो ये कहना चाह रहा है कि YDSC experiment ने मोनोक्रोमेटिक लाइट यूज किया, फ्रिंज ऑब्टेन, आगे जो है कहीं ना कहीं स्क्रीन पे हम लोगों ने फ्रिंजेस को ऑब्टेन किया है, ठीक है। If the screen is moved by इतना, ठीक है, स्क्रीन को इतना मूव किया, मतलब पहले कहीं और था अब कहीं और है, तो पहले के हिसाब से शायद उसने फ्रिंज बिट पूछा है, तो पहले के हिसाब से अगर मैं बीटा वन पूछूंगा तो आप बोलोगे lambda D one by small D, ठीक, ठीक है सर। ये कब लिखोगे सर? जब स्क्रीन जो है ना वो डी वन डिस्टेंस दूरी पर होगी तब लिखोगे, ठीक। ये स्क्रीन है, आप स्क्रीन को करीब लेके आए, ठीक है सर, करीब लेके आया, नेक्स्ट आगे बढ़ता हूं मैं। अब जैसे ही आप स्क्रीन को पास लेके आए तो जो डी है वो हो गया आपका चेंज, तो बीटा जो नया देखने के लिए मिला वो हो जाएगा lambda D two by small D. D change करोगे, डी को अगर आपने कम किया तो बीटा आपका कम हो जाएगा, ठीक। इसका मतलब ये बीटा क्या हो गया भाई साहब, कम हो गया, क्योंकि उसने बोला टुवर्ड्स द स्लिट मूव किया है। पूछा क्या है, the wavelength of the light बता दो, कब, जब change in the fringe width. इसका मतलब बीटा पुराना, बीटा वन माइनस बीटा नया, उसकी वैल्यू उसने गिवन कर दी है थ्री इंटू टेन टू की पावर माइनस फाइव। इसके झांसे में मत आना, तो सेंटीमीटर दे रखा है यहां पर, ठीक है। That is equal to difference low, lambda by D common निकल के आ गया D one minus D two. पूरा ही सॉल्व कर लेते हैं जब इतना कर लिया तो सॉल्व करो। थ्री इंटू टेन टू के power minus five equal to lambda आपसे पूछा है, स्मॉल डी शायद गिवन था, कहीं तो देखा था मैंने, ठीक है, वन एम एम, इसका मतलब टेन टू की power minus three, D one minus D two, दोनों के बीच का जो गैप है वो D one minus D two मतलब स्लिट कितनी खिसकाई, उसने बोला भैया इतनी खिसकाई है, फाइव इंटू टेन टू की पावर माइनस टू खिसकाई है। तो जैसे ही मैं यहां से मैं आपसे पूछूंगा लैम्डा बता दो कितना होगा, तो लैम्डा निकल के आएगा, भैया इसी को कैलकुलेट करना है बस, ठीक है, आ जाओ कर लो। ये गया इधर देख, लैम्डा बराबर निकल के आ जाएगा थ्री, ठीक है, पांच नीचे आ गया इंटू टेन टू की पावर। अब सारा खेल खेलते हैं, देख पांच और तीन आठ, ठीक है, और दो कम माइनस सिक्स, नैनोमीटर में चाहिए तो तीन हजार से ऊपर मल्टीप्लाई कर दे, मतलब हजार से ऊपर मल्टीप्लाई कर दे, हजार से डिवाइड कर दे, छह सौ नैनोमीटर, यही जाना चाहिए यार, यही जा रहा है, क्लियर है, ठीक। तो भैया इसके बाद बस आज का सेशन हमारा यहीं तक था। काफी सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने यहाँ पे, मुझे लग रहा है तकरीबन शायद चाल तीस चालीस सवाल के आसपास हम लोगों ने पिछले एक घंटे में यहाँ पे डील कर लिए हैं। जो क्वेश्चंस मैंने आपको होमवर्क दिया है बेटा, उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आप चाहो तो ये पूरा सेशन एक बार खुद से भी सॉल्व कर सकते हो, लेकिन टाइम लिमिट एक घंटा ही रहना चाहिए। देख मुझे पढ़ना, आपको स्क्रीन पॉज करने के लिए टाइम देना, प्लस पूरा समझाना, समझाते हुए लिख के कैलकुलेशन करके दिखाना, बात समझ में आ रही है, कैलकुलेशन करके दिखाना। अगर मैं, मैं मनी मन में करने लग जाऊं तो मुझे जितना टाइम मेरे को एक सवाल डिस्कस करने में लग रहा है उसका वन थर्ड टाइम लगेगा, ठीक है। तो जब मुझे इतना वक्त लग रहा है तो इसका मतलब आपको जब वक्त लगे तो उसका कम से कम आधा तो वक्त लगे। तो अगर मैं यहाँ पर सपोज एग्जाम्पल के रूप में तीस से पैंतीस सवाल, चालीस सवाल अगर आपको यहाँ पे दिए गए हैं, तो जब अगर आप इसको सिंसियर तरीके से अगर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप रफ कॉपी पे अगर सॉल्व करने बैठे तो कोशिश कीजिएगा कि विद इन एक घंटे के अंदर सारे सवाल आपसे बन जाने चाहिए, एक घंटे के अंदर, ठीक है। अगर आप एक घंटे के अंदर बना ले रहे हो तो भैया आप JEE Main के लिए बिल्कुल तैयार हो, और अगर आपको डेढ़ घंटा दो घंटा लग रहा है तो आप अपनी स्पीड पे वर्कआउट करो।
क्लियर है? क्योंकि सवा घंटे में मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन हम डिस्कस भी कर ले रहे हैं, पढ़ भी ले रहे हैं, कैलकुलेशन भी कर ले रहे हैं। तो यार तुझे जब तू वहां पर खुद के साथ बैठा होगा तो तो एक घंटे में करना, तभी तो आएगा ना मजा। एक घंटा सवा घंटा इतने में तो होने चाहिए। क्लियर है बेटा? ठीक है, चलो मिलते हैं अगले सेशन में किसी दूसरे चैप्टर के साथ।